हेलो बच्चों, माइंड मैप सीरीज में आप लोगों का फिर से स्वागत है। आ, तमाम चैप्टर्स तुम लोग कर चुके हो, अच्छा रिवीजन चल रहा है और जितनी भी आ, चीजें तुम लोग को कराई गई हैं उन सब चीजों का अगर एक, आ, एक प्रॉपर तरीके से रिवीजन कर लिया जाए और उसके बाद कुछ कुछ सवालों की प्रैक्टिस कर ली जाए तो मुझे लगता है jee mains के लिए आ, तुम लोग पूरी तरह से तैयार। कुछ जो चैप्टर्स हमारे बचे हैं उन चैप्टर्स में एक चैप्टर और डिस्कस करने जा रहे हैं जिसे आप रिडॉक्स रिएक्शंस कहते हैं। आसान सा चैप्टर है, सिंपल चैप्टर है, मोल कॉन्सेप्ट का एक्सटेंडेड फॉर्म बोला जा सकता है। और इस चैप्टर में जो मेन मेन पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे उन पॉइंट्स में सबसे पहले जो मुझे समझ में आता है वो ये कि रिडक्शन ऑक्सीडेशन की छोटी सी डेफिनेशंस के बारे में, ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेशंस के बारे में और रिएक्शंस की बैलेंसिंग, रिडॉक्स रिएक्शंस की बैलेंसिंग के बारे में। उसके बाद लॉ ऑफ इक्विवेलेंस जिस पर बहुत ज्यादा सवाल हमसे पूछे जाते हैं और उसके बाद एन फैक्टर कैलकुलेशंस और टाइट्रेशंस के बारे में थोड़ी सी डिस्कशन हमें करनी चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये चैप्टर एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसमें कुछ चीजें, आ, हमें समझनी है, चीजें आसान है, एक बार उसको समझ लिया जाए उसके बाद इस पर आने वाले सवालों को आसानी से, आ, किया जा सकता है। तो जहां तक सवाल है, आ, सबसे पहली बात का रिडक्शन या ऑक्सीडेशन की, मेरे ख्याल से हम सब इस बात को एग्री करते हैं। रिएक्शन, आ, कोई भी रिएक्शन redox reaction इसलिए क्योंकि उसके अंदर रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों ही एक साथ देखने को मिल रहा है। यानी अगर मैं रिडॉक्स रिएक्शंस की बात करूं तो एक प्रोसेस, एक डेफिनेशन ये कहती है कि इलेक्ट्रॉन्स का अगर इन्वॉल्वमेंट है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर्स का अगर ट्रांसफर का इन्वॉल्वमेंट है तो उस रिएक्शन को आप redox reaction का नाम देंगे। कुछ डेफिनेशन ये कहती है कि अगर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों इन्वॉल्व है तो भी आप उसको redox reaction का नाम दे सकते हैं। ये सब एक ही चीजें हैं, ये सारी चीजें एक ही बात को डिफाइन करती हैं। और कुछ जगहों पर इसी डेफिनेशन को ऐसे भी कर सकते हैं कि जब ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज कर रही हो या किसी एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज भी कर रही हो, ऐसे प्रोसेस में रिडक्शन या ऑक्सीडेशन दोनों ही चीजें देखने को मिलती हैं और इस तरह की रिएक्शंस को redox रिएक्शंस का नाम दिया जाता है। तो आप चाहे इस redox reaction को ऐसे डिफाइन करें, ऐसे डिफाइन करें या ऐसे डिफाइन करें, तीनों बातें एक ही। दूसरी बात करें, ऑक्सीडेशन या रिडक्शन से लिंक करें बातों को, बहुत आसान है। मॉडर्न डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली ऑक्सीडेशन का मतलब है आपने इलेक्ट्रॉन लूज किया और रिडक्शन का मतलब है आपने इलेक्ट्रॉन गेन किया। And this is the modern definition जो हमें लगता है हमें यही याद रखनी भी चाहिए। यानी कहने का मतलब यह हुआ कि अगर आप मॉडर्न डेफिनेशन की बात करते हैं तो मॉडर्न डेफिनेशन ये कहती है कि de electronation is oxidation and electronation is reduction. That means if you are accepting, if you are losing electrons, that means आप ऑक्सीडेशन की बात कर रहे हैं, and if you are gaining electrons तो that means आप, अ, रिडक्शन की बात कर रहे हैं। तमाम एग्जांपल्स होंगे, तुम्हें बहुत सारे एग्जांपल्स सुने भी हैं, बहुत सारे एग्जांपल्स हो सकते हैं जिनमें कुछ एग्जांपल मैं तुम्हें दिखा सकता हूं। जिंक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। टिन इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्लोरीन का माइनस चार्ज ऑक्सीडेशन लूज कर रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। मैग्नीज यहां पर, अ, प्लस सिक्स से प्लस सेवन में जा रहा है, यह भी ऑक्सीडेशन की कैटेगरी होगी। यानी ऐसा लग रहा है जहां जहां भी इलेक्ट्रॉन्स का ल-, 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 छोड़ा जा रहा है, जहां जहां भी सब्सटेंसेस इलेक्ट्रॉन लूज कर रहे हैं, वो ऑक्सीडेशन की कैटेगरी। और जब इलेक्ट्रॉन्स गेन करने की बारी आती है, copper plus two electron gain कर रहा है, आयरन प्लस थ्री इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, इसी तरह से ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन गेन करके ऑक्साइड में कन्वर्ट हो रहा है, या आयरन अपनी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट से प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट हो रहा है, ऐसे में भी वो, अ, इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। यानी कहने, अ, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट अगर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट हो रही है तो ऐसे में भी, अ, इलेक्ट्रॉन गेन ही होता हुआ नजर आ रहा है। यानी कहने का मतलब यह हुआ कि अगर मैं ऑक्सीडेशन या रिडक्शन की बात करूं तो ऑक्सीडेशन या रिडक्शन में जो चीज समझ में आती है वो ये कि अगर आप, अगर आप ऑक्सीडेशन, मुझे लगता है इस इक्वेशन को थोड़ा सा और देखना पड़ेगा, मुझे लगता है जहां पर भी इलेक्ट्रॉन गेन हो रहे हैं उसे आप रिडक्शन बोलेंगे और जहां इलेक्ट्रॉन्स लूज किए जा रहे हैं आप उसे ऑक्सीडेशन का नाम देंगे। जैसे कि आप इस चीज को थोड़ा सा इस तरह से भी समझना चाहिए कि अब हमारे रिएक्शंस हमारे सामने होंगे, हमें खुद ही इस बात का अंदाजा लगाना पड़ेगा कि आप रिडक्शन शो कर रहे हैं या ऑक्सीडेशन। तो अगर आपको लगता है कि आप इलेक्ट्रॉन गेन कर रहे हैं तो रिडक्शन होगा, आप इलेक्ट्रॉन लूज कर रहे हैं तो आप ऑक्सीडेशन की कैटेगरी में चले जाएंगे। ओके, चलिए और आगे बढ़ते हैं। दूसरी बात जो मुझे लगती है यही कि रेडॉक्स रिएक्शंस कितने तरह की देखने को मिल सकती हैं, तो बहुत सिंपल है, redox reaction इंटरमॉलिक्यूलर भी हो सकती हैं, redox reaction इंट्रामॉलिक्यूलर भी हो सकती हैं। अगर इंटरमॉलिक्यूलर रिएक्शंस की बात करते हैं, यानी दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में अगर कोई रिडॉक्स हो रहा है, जैसे कि यहां पर दिखाई दे रहा है, यहां पर अगर आप देखें तो टिन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है और आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है। ये टिन प्लस टू से प्लस फोर में जा रहा है, ये इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, तो that means this is oxidation, no doubt. अभी हमारी बात हुई थी ऑक्सीडेशन है, और आयरन प्लस थ्री वो प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है, सो this is reduction. यानी ऐसा लग रहा है कि अगर दो मॉलिक्यूल्स के बीच में ऑक्सीडेशन रिडक्शन चल रहा है तो आप इसे, इसे redox reaction का नाम देंगे, जो कि इंटरमॉलिक्यूलर redox reaction होगी। इसी तरह से अगर इंट्रामॉलिक्यूलर रिडॉक्स की बात करें तो इंट्रामॉलिक्यूलर रिडॉक्स एक ऐसी रिएक्शन होगी जिसमें एक ही आदमी खुद ही इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है और खुद ही इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है। जैसे आपके सामने KClO3 है, KClO3 की हीटिंग करने से KCl और O2 बनती है, जिसमें क्लोरीन को देखें तो प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट, और यहां पर क्लोरीन को देखें तो माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट, यहां पर ऑक्सीजन को देखें तो माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट, और यहां पर ऑक्सीजन को देखें तो ये जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट। साफ दिखाई देता है प्लस फाइव वाला आदमी अगर माइनस वन में जा रहा है तो this is reduction, और माइनस टू वाला आदमी अगर जीरो में जा रहा है तो वो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, this is oxidation. यानी KClO3 खुद ही ऑक्सीडाइज हो रहा है, खुद ही रिड्यूस हो रहा है। इसको आप हर सूरत में इंट्रामॉलिक्यूलर redox reaction का नाम दे सकते हैं। कुछ एक यूनिक कैटेगरी भी redox reaction की बनती है जिसको डिस्प्रपोर्शनेशन कहा जाता है। डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन ऐसी रिएक्शन है जिसमें किसी कंपाउंड का एक एलिमेंट खुद ही रिड्यूस होता है और खुद ही ऑक्सीडाइज करता है, यानी वही एलिमेंट अपने आप को ही रिड्यूस और अपने आप को ही ऑक्सीडाइज करता है। यानी उस एलिमेंट का अगर एक पोर्शन लिया जाए तो उसका एक पोर्शन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बन जाता है और एक पोर्शन रिड्यूसिंग एजेंट बन जाता है। जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनता है वो सामने वाले पोर्शन को ऑक्सीडाइज करता है और जो रिड्यूसिंग एजेंट बनता है वो सामने वाले पोर्शन को रिड्यूस करता है। यानी एग्जाम्पल के तौर पर अगर बात करें तो H2O2 में ऑक्सीजन हमारा माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है और ये माइनस टू में भी जा सकता है और ये जीरो में भी जा सकता है। माइनस वन से माइनस टू में जाना रिडक्शन है और माइनस वन से जीरो में आना ऑक्सीडेशन है। H2O2 का ऑक्सीजन खुद ही रिड्यूस कर रहा है, खुद ही ऑक्सीडाइज कर रहा है। So this is an example of disproportionation reaction.
अच्छा सवाल यह है कि सर इसका उल्टा भी कुछ होता है? हाँ, इसका उल्टा कम प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होती है। इसके अंदर दो लोगों की डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट, यानी किसी एक एलिमेंट की दो अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट किसी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट होती है, जिसमें रिडक्शन भी इन्वॉल्व होता है और ऑक्सीडेशन भी इन्वॉल्व होता है। यानी अगर मैं यहां पर देखूं कम प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन में, तो क्लोरीन जो कि यहां पर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में दिखाई दे रहा है, ये हर सूरत, और यहां पर क्लोरीन जो माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में दिखाई दे रहा है, वो दोनों जीरो में कन्वर्ट हो रहे हैं। यानी प्लस वन में से जीरो में जाना, इसको रिडक्शन का नाम दे दिया जाएगा, और माइनस वन से जीरो का आना, इसको ऑक्सीडेशन का नाम दे दिया जाएगा। यानी एक ही एलिमेंट की दो अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट रिड्यूस और ऑक्सीडाइज होकर एक कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में कन्वर्ट हो रही हैं। This is an example of comproportionation reaction. यानी टाइप्स ऑफ REDOX रिएक्शंस की बात करें तो ये चार तरह की हैं, intermolecular, intramolecular, disproportionation and comproportionation reactions, जो कि यूनिकली डिस्कस की जा सकती हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें तो वो है हमारी ऑक्सीडेशन स्टेट। यानी अभी तक जिस तरह से हम ऑक्सीडेशन स्टेट्स की बात कर रहे थे या उनको लिख रहे थे, अज्यूम कर लेते हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेट ये डेफिनेशन वाइज अगर बात करें तो इसकी यूनिक अलग-अलग डेफिनेशंस बनाई गई हैं, बट अगर जनरल तौर पे बात करें तो ये सारी डेफिनेशन एक ही बात बोलती है कि किसी भी एलिमेंट की किसी कंबाइंड स्टेट में किसी भी एक एलिमेंट की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो उसके ऊपर चार्ज की वो फीलिंग है या उसके ऊपर आने वाले चार्ज की वो फीलिंग है जो उसके ऊपर तब आएगी जब उससे लगे जितने भी कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं उनको आयनिक बॉन्ड मानकर तोड़ दिया जाए। यानी अगर मान लीजिए मैं एक एलिमेंट हूं जो कंबाइंड स्टेट में है, यानी मैं तमाम बॉन्ड्स बनाता हूं। अब अगर कोई मुझसे पूछे कि मेरी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, तो मुझसे जितने भी कोवेलेंट बॉन्ड्स बन रहे हैं, अगर मैं उन सारे कोवेलेंट बॉन्ड्स को आयनिक बॉन्ड मानकर तोड़ देता तो मेरे ऊपर एक चार्ज आ जाता, वो चार्ज की फीलिंग ही ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन नंबर के नाम से जानी जाती। यानी कहने का मतलब यह हुआ कि अगर मैं इस डेफिनेशन को इस तरह से समझने की कोशिश करूं, सपोज एक ऐसे एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए CO2। अब अगर कोई ये पूछे कि आप बताइए कार्बन के ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, तो बड़ा क्लियर है कि अगर आप कार्बन और ऑक्सीजन से लगे बॉन्ड्स को आयनिक बॉन्ड मानकर ब्रेक करें तो चार्ज की जो भी फीलिंग कार्बन के ऊपर आएगी that will be the oxidation state of carbon. यानी इस कंबाइंड स्टेट में कार्बन के ऊपर जो भी चार्ज की फीलिंग आती जब उससे लगे सारे कोवेलेंट बॉन्ड्स तोड़ दिए जाते। अब हम सब जानते हैं कार्बन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है, जब आप दो डंडे तोड़ेंगे तो एक ऑक्सीजन को माइनस टू का चार्ज मिलेगा और कार्बन को प्लस टू का चार्ज। क्यों? क्योंकि सर जो ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट है वो अपने दोनों इलेक्ट्रॉन ले लेगा और साथ ही साथ कार्बन के भी दोनों इलेक्ट्रॉन ले लेगा, जिसकी वजह से कार्बन पर प्लस टू और ऑक्सीजन पर माइनस टू का चार्ज आ जाएगा। और इसी तरह से जब आप ये बॉन्ड इधर से तोड़ेंगे तो ये ऑक्सीजन फिर से दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, उसके भी दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा और इसके ऊपर फिर से प्लस टू का चार्ज आएगा। So the net charge feeling on carbon is plus four. So the oxidation state of carbon in this combined form of CO2 that is plus four. यानी मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ऑक्सीडेशन स्टेट कोई रिजर्व, अ, कोई एक्चुअल चार्ज नहीं है किसी एलिमेंट के ऊपर आने वाला। किसी भी एलिमेंट के ऑक्सीडेशन स्टेट चार्ज की वो फीलिंग है जो उसके ऊपर तब आती है जब उससे लगे सारे कोवेलेंट बॉन्ड्स आयनिक बॉन्ड मानकर तोड़ दिए जाते हैं। तो जो भी वो चार्ज एक्सेप्ट करता है that is the oxidation state. अब कुछ मेन पॉइंट्स क्या ऑक्सीडेशन स्टेट के? Sir oxidation state positive negative कुछ भी हो सकता है, बहुत बढ़िया सर। ऑक्सीडेशन स्टेट Zero, whole number, fractional number कुछ भी हो सकता है, यह भी बिल्कुल सही है। एग्जाम्पल के तौर पर NiCO4 को देखें तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि न्यूट्रल लिगेंड है, इसके चार्ज की बात करें तो निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होगी। N3H में नाइट्रोजन की फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट होगी और इसी तरह से HCl में क्लोरीन या हाइड्रोजन की प्लस वन या माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट होगी सर। तो ये निगेटिव भी हो सकती है, ये फ्रैक्शनल भी हो सकती है, ये पॉजिटिव भी हो सकती है, हर तरह की ऑक्सीडेशन स्टेट आपको दिखाई दे सकती है। दूसरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में कि किसी एक ही एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट अलग-अलग कंबाइंड फॉर्म में अलग-अलग हो सकती है। लॉजिकल है सर, किसी भी एक एलिमेंट पर आने वाले चार्ज की फीलिंग बदल जाएगी जब उससे लगे लोग बदल जाएँगे। यानी अगर आप उससे लगे कोवेलेंट बॉन्ड्स के नेचर को बदलेंगे, उससे लगे कोवेलेंट बॉन्ड जिन लोगों से वो कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा है उसके प्रॉपर्टी को, उसकी ताकत को बदलेंगे, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बदलेंगे, तो उसकी वजह से उसके ऊपर आने वाले चार्ज की फीलिंग बदल सकती है। और साथ ही साथ जब नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड्स को चेंज करेंगे तो भी उसके ऊपर आने वाले चार्ज की फीलिंग बदल सकती है। जैसे बड़े कॉमन से एग्जांपल्स हैं, एक एग्जांपल मैंने तुम्हें सामने दिखाया है, H2S में सल्फर की oxidation state plus two, sorry minus two होती, H2SO3 में sulphur plus four oxidation state में होता है और H2SO4 में यही sulphur plus six oxidation state में होता है। यानी सल्फर अलग-अलग कंपाउंड्स के अंदर अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा है और ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ पॉसिबल है। तमाम लोग ऐसे हैं जिनकी वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स होंगी जो अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को यहां से लेके वहां तक चेंज कर सकते हैं। And it depends on the nature, कितने सारे bonds, number of bonds, covalent bonds उसके साथ अटैच। अगर आप H2S में देखें तो सल्फर के साथ सिर्फ दो ही बॉन्ड है जो हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, एक H ये हो गया और एक H ये हो गया। सर बड़ा साफ दिखाई देता है। सर जब आप इससे चार्ज की फीलिंग की बात करेंगे तो सर इस बॉन्ड को तोड़ने से हाइड्रोजन पे प्लस वन, सल्फर पर माइनस वन आएगा। इस बॉन्ड को तोड़ने से हाइड्रोजन पे प्लस वन, सल्फर पर माइनस वन आएगा। The net charge on the sulphur is minus two. लेकिन जब आप H2SO4 की बात करेंगे तो H2SO4 की सर शक्ल बदल जाएगी, उसके कोवेलेंट बॉन्ड्स बदल जाएँगे, सल्फर से लगे तमाम कोवेलेंट बॉन्ड चेंज हो जाएँगे और जब सल्फर से लगे तमाम कोवेलेंट बॉन्ड चेंज हो जाएँ तो उस केस में चार्ज की फीलिंग बदल जाएगी। अब जब आप सल्फर पर आने वाले चार्ज की फीलिंग चेक करेंगे तो सल्फर पर इस तरफ के टूटने से प्लस वन, इस तरफ के टूटने से प्लस वन, इस तरफ के टूटने से प्लस टू और इस तरफ के टूटने से प्लस टू का चार्ज आएगा और साफ दिखाई देता है this is plus six oxidation state. यानी मैं ये बताना चाह रहा हूं कि सल्फर से लगे अगर कोवेलेंट बॉन्ड्स के नंबर और उनसे लगे बॉन्ड्स का, उनसे लगे एलिमेंट की निगेटिविटी में अंतर आता है तो सल्फर की या किसी भी एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट वो बदल सकती है और इसीलिए कहा जाता है कि एक element variable oxidation state show कर सकता। क्लियर है? तीसरा जो अब मेन पॉइंट लगता है, जो अच्छी बात लगती है कि ये जो ऑक्सीडेशन स्टेट है ये कैलकुलेट कैसे करते हैं। इस ऑक्सीडेशन स्टेट को कैलकुलेट करने का जो बिल्कुल बेसिक एनसीईआरटी में भी जनरल मेथड दिया है वो यही है।
स्ट्रक्चर बनाइए और स्ट्रक्चर बना के बॉन्ड्स को ब्रेक कर दीजिए। आप स्ट्रक्चर लेके आइएगा और स्ट्रक्चर बनाने के बाद जैसे अभी मैंने आपको दिखाया कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के अकॉर्डिंगली आप बॉन्ड्स को ब्रेक करते चले जाइए, चार्ज की जो भी फीलिंग आपका एलिमेंट फील करेगा that will be the oxidation state. लेकिन सर ये तो बड़ा मुश्किल है ना, मुश्किल इसलिए सर हम कहां तक स्ट्रक्चर याद करके जाएंगे। सर आपको एच टू एस ओ फोर का आता था आपने बना लिया, सर आपको एच टू एस का आता था बना लिया, sir B R three O eight का बना के दिखाइए, sir H two S two O five का बना के दिखाइए, sir H two S two O eight का बना के दिखाइए, सर दुनिया भर के स्ट्रक्चर सर कहां तक याद करते फिरेंगे, कुछ तो जुगाड़ होता होगा। वही जुगाड़ के बारे में बात कर रहे हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेट्स के कैलकुलेशंस में कुछ, कुछ रूल्स हैं जो हमें ध्यान रखने हैं, जिसमें सबसे पहली बात जो जनरल इंफॉर्मेशन हमें बताई गई है वो ये कि जब आप कोवेलेंट बॉन्ड्स की बात करते हैं तो उन कोवेलेंट बॉन्ड्स में इस चीज का ध्यान रखिएगा कि अगर आप दो सेम एलिमेंट्स के बीच का कोवेलेंट बॉन्ड बना रहे हैं, अरे सर छोड़ दीजिए ये तो हम समझ गए बात को, जब सेम एलिमेंट्स होंगे तो सब इस तरह के बॉन्ड को तोड़ेंगे, दोनों लोग अपने अपने इलेक्ट्रॉन लेके अलग हो जाएंगे सर, और जब दोनों लोग अपने अपने इलेक्ट्रॉन लेके अलग हो जाएंगे तो किसी के ऊपर भी कोई चार्ज की फीलिंग नहीं आएगी। इसी तरह से चाहे उनके बीच में डबल बॉन्ड हो चाहे उनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो, बॉन्ड के टूटने से किसी भी तरह की चार्ज की फीलिंग नहीं आएगी। यानी अगर आप होमो, होमोएटॉमिक एटम की बात कर रहे हैं, मॉलिक्यूल्स की बात कर रहे हैं, तो बॉन्ड टूटने के बाद किसी के ऊपर भी चार्ज की कोई फीलिंग ऑब्जर्व नहीं की जाएगी। हां, जब आप हेटेरोएटॉमिक की बात करेंगे उस केस में अगर सपोज बी की निगेटिविटी ए से ज्यादा है सपोज, तो उस केस में सर जब आप ये वाला बॉन्ड तोड़ेंगे तो बी इलेक्ट्रॉन ले लेगा, और जब बी इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो बी पर माइनस आएगा और ए पर प्लस आएगा। जब डबल बॉन्ड टूटेगा तो बी पर माइनस टू का चार्ज आएगा, जब ट्रिपल बॉन्ड टूटेगा तो बी पर माइनस थ्री और ए पर प्लस थ्री का चार्ज आएगा। यह तब होगा सर जब हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल होगा जिसमें एक आदमी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दूसरे आदमी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से ज्यादा या कम होगी। क्लियर है? नेक्स्ट, ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती है वो फ्री स्टेट में जीरो कंसीडर की जाती है, यानी जो लोग फ्री स्टेट में एग्जिस्ट कर रहे हैं उनकी फ्री स्टेट में ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो कंसीडर की जाएगी। जैसे Cl2 हो गया, O2 हो गया, Na हो गया, आयरन हो गया, टिन हो गया, जिस स्टेट में वो एग्जिस्ट करते हैं उस स्टेट में उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट को जीरो कंसीडर किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आप ऑक्सीडेशन स्टेट्स की बात कर रहे हैं तो होमोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स के अंदर किसी भी एक एटम की बात करें, यानी एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें एक जैसे कई एटम्स है, उस केस में भी ऑक्सीडेशन स्टेट उस एलिमेंट की जीरो होगी। क्यों? क्योंकि सर सारे एक जैसे हैं सर, जब सारे एक जैसे हैं तो सर बॉन्ड टूटने से किसी के ऊपर भी कोई चार्ज की फीलिंग नहीं आएगी। तो ऐसे में सर आप H2 ले लीजिए, O2 ले लीजिए, N2, P4, S8 कुछ भी ले लीजिए, इन सब में हर एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या जीरो कंसीडर की जाएगी। क्लियर है? चलिए और एक पॉइंट की बात करते हैं। ऑक्सीडेशन स्टेट हर एलिमेंट की जो अपने तमाम एलोट्रोपिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है उन तमाम जगहों पर उसके ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो ही कंसीडर की जाती है। जैसे अगर मैं कार्बन की बात करूं तो कार्बन ग्रेफाइट है, डायमंड है, सल्फर का मोनोक्लिनिक है, रोम्बिक हो, कुछ भी फॉर्म हो, उसके ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो ही कंसीडर की जाएगी। सिमिलरली अगर किसी आप अमलगम की बात करते हैं तो अमलगम में हर एलिमेंट के ऑक्सीडेशन स्टेट को जीरो ही कंसीडर किया जाएगा। इसी तरह से ऑक्सीडेशन नंबर फ्लोरीन का हमेशा माइनस वन कंसीडर किया जाएगा। यह दुनिया का सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, जिसके साथ भी जुड़ेगा उससे इलेक्ट्रॉन खींचेगा ही खींचेगा, और ऐसे में जब आप बॉन्ड ब्रेक करेंगे तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा ही आएगा, यानी फ्लोरीन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन होगी। इसी तरह से फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा प्लस वन और प्लस टू ही कंसीडर की जाएगी। मैं एल्कलाइन अर्थ मेटल की ही सिर्फ बात नहीं कर रहा हूं या सिर्फ एल्कली मेटल की ही बात नहीं कर रहा हूं, मैं यहां फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप की बात कर रहा हूं। फर्स्ट ए ग्रुप जिसमें सोडियम लिथियम वगैरह सब इन्वॉल्व है, सेकंड में बेरिलियम भी इन्वॉल्व है, समझ रहे हैं? बेरिलियम को एनसीईआरटी कहती है कि एल्कलाइन अर्थ मेटल में कंसीडर नहीं किया जाता, इसलिए मैं एल्कलाइन अर्थ मेटल वर्ड की जगह सिर्फ सेकंड ग्रुप यूज कर रहा हूं। बेरिलियम, मैग्नीशियम वगैरह वगैरह, ये जितने लोग हैं सेकंड ग्रुप के, उन सब की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा क्या कंसीडर की जाती है, प्लस टू। इसी तरह से हाइड्रोजन के बारे में बोला जाता है, हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा प्लस वन होती है, सोचने की जरूरत नहीं है। कभी कभार उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन हो सकती है जब वो मेटल हाइड्राइड्स हो, यानी जब वो सिर्फ मेटल के साथ अटैच हो। सर लॉजिकल है सर, मेटल के साथ जब वो जुड़ेगा तो मेटल कम इलेक्ट्रोपॉजिटिव निगेटिव होगा और हाइड्रोजन उस केस में ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होगा। तब जब आप मेटल और हाइड्रोजन का कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक करेंगे तो हाइड्रोजन के ऊपर माइनस का चार्ज आएगा, because hydrogen is more negative as compare to metal. यानी कहने का मतलब ये हुआ जनरली हाइड्रोजन के ऊपर प्लस का ही चार्ज आता है, हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट जनरली प्लस वन ही होती। बट एक केस में ऐसा हो सकता है जिसमें उसके ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन हो और वो होगा मेटल हाइड्राइड्स के अंदर। क्लियर है? जैसे कैल्शियम हाइड्राइड, सोडियम हाइड्राइड, इन तमाम जगहों पर देखा जाए तो जैसे ही आप ये बॉन्ड ब्रेक करेंगे, Na को प्लस देंगे, हाइड्रोजन को माइनस देंगे, इसको जब आप तोड़ेंगे H को माइनस देंगे, लिथियम को प्लस देंगे। इसी तरह से जब आप किसी भी बॉन्ड को ब्रेक करें, जब आप मेटल हाइड्राइड्स की बात करें तो हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट उन मेटल हाइड्राइड्स में माइनस वन ही कंसीडर की जाती है। क्लियर है ये? चलिए और बात कर लेते हैं। ऑक्सीजन के बारे में क्या बोला जाता है। ऑक्सीजन के लिए कहा जाता है सर ऑक्सीजन बड़ा विचित्र आदमी है, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जबरदस्त तरह से वेरी करती है, इनफैक्ट माइनस टू से लेकर प्लस टू तक वेरी करती है। कैसे सर? साफ दिखाई देता है, आप अगर देखें तो ऑक्सीजन जनरली माइनस टू में एग्जिस्ट करता है। यह इंपॉर्टेंट है, हम सबसे पहले इस बात को याद कर लेते हैं। जब कुछ ना समझ में आए तो ऑक्सीजन के ऑक्सीडेशन स्टेट हम माइनस टू ही कंसिडर करते हैं। लेकिन सर ऑक्सीजन परऑक्साइड्स के फॉर्म में भी एग्जिस्ट कर सकता है और ऐसे में उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन होती है। सर ऑक्सीजन सुपर ऑक्साइड्स के फॉर्म में भी एग्जिस्ट कर सकता है और ऐसे में उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस हाफ होती है। ओजोनाइड्स के केस में oxygen minus one by three के फॉर्म में और OF2 के केस में ये यूनिक एग्जांपल्स हैं। इन यूनिक एग्जांपल्स में OF2 के केस में ऑक्सीजन के ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू क्यों सर? क्योंकि फ्लोरीन को तो सर माइनस वन होना है ना। आप समझिए, अगर आप OF2 की बात कर रहे हैं तो सर फ्लोरीन को तो हमेशा माइनस वन होना है क्योंकि दुनिया का सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। तो जब आप इधर से बॉन्ड तोड़ेंगे तो एक तरफ से प्लस मिलेगा, एक तरफ से प्लस मिलेगा, फ्लोरीन को तो माइनस ही मिलना है और ऐसे में ऑक्सीजन के ऊपर प्लस टू का चार्ज आएगा। यानी OF2 एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें ऑक्सीजन प्लस टू और सिमिलरली O2F2 एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें ऑक्सीजन फिर से प्लस वन की ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है।
क्लियर है ये? यानी ऑक्सीजन एक ऐसा आदमी है जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेगा, जो माइनस टू से प्लस टू के बीच में वेरी करेंगी, बट यूनिकली अगर कुछ ना समझ में आ रहा हो या कुछ ना दिया हो तो हम ऑक्सीजन को ऑक्साइड फॉर्म में ही कंसिडर करते हैं और ऑक्सीजन के ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू कंसिडर की जाती। जनरली वो माइनस टू होता है, but in case of peroxide, super oxides या फिर ओजोनाइट्स या फिर कुछ यूनिक एग्जांपल्स के अंदर ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट वेरी कर सकती। इसी तरह से देखा जाए तो जनरली यही बोला जाता है कि हमारे पास जो कोई भी कैटायन हो, उस कैटायन के ऊपर जो भी जो भी मोनोवेलेंट कैटायन है, मोनोवेलेंट इन द सेंस जो मोनोएटॉमिक कैटायन है, उसके ऊपर जो भी चार्ज होगा वही चार्ज उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होगी। जैसे मैग्नीशियम प्लस टू है तो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई, मान लीजिए टिन प्लस फोर है तो प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई। तो जो भी हमारा मोनोएटॉमिक कैटायन है उस मोनोएटॉमिक कैटायन का चार्ज ही हमारा ऑक्सीडेशन नंबर कंसिडर कर लिया जाता है। अब ओवरऑल जो रूल बनाया गया है वो क्या है? रूल यही बनाया गया है कि अगर मैं कोई अब कोई न्यूट्रल मॉलिक्यूल की बात करूं तो एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल के ऊपर जो नेट ऑक्सीडेशन स्टेट्स का सम होता है, और यही है वो जो डिसाइड करता है कि किसी एलिमेंट के ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। तो नेट रूल ये कहता है, फाइनल रूल, कि आप अगर सारे एलिमेंट्स के ऑक्सीडेशन स्टेट्स का एल्जेब्रिक सम लें तो it should be equal to the charge on that atom, charge on that molecule. अगर वो आयन है तो उसके चार्ज से इक्वेट कर देंगे, और अगर वो कोई मॉलिक्यूल है, एक कंपाउंड है जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, तो आप उसको जीरो से इक्वेट कर देंगे। ये रूल हमारा ही ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करके देता है without knowing the structure of the molecule. यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए आपको uh, कहा जाए कि के एम एन ओ फोर में मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करिए, तो बहुत आसान है सर, मुझे के एम एन ओ फोर का स्ट्रक्चर बनाने की जरूरत नहीं है कि सर के एम एन ओ फोर का स्ट्रक्चर बनाऊंगा और तभी बता पाऊंगा कि हमारा मैग्नीज का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। सर ये देखिए बड़ा मुश्किल स्ट्रक्चर है, हमें कैसे याद होगा? तो बहरहाल जब आप इसको तोड़ेंगे तो मैग्नीज पर प्लस वन का चार्ज आएगा, because oxygen ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। जब आप इसको तोड़ेंगे तो मैग्नीज पर प्लस टू का चार्ज आएगा, इसको तोड़ेंगे फिर से मैग्नीज पे प्लस टू का चार्ज आएगा, इसको तोड़ेंगे फिर से मैग्नीज प्लस पे प्लस टू का चार्ज आएगा, और नेट चार्ज अगर आप देखें तो मैग्नीज पर प्लस सेवन का आ रहा है। लेकिन सर ये तो तब आपको पता चलेगा जब आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के लिए इस मेथड को यूज करेंगे जो स्ट्रक्चर से निकाला गया है। अरे सर स्ट्रक्चर कहां तक याद करेंगे, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो फिर जुगाड़बाजी करते हैं। जुगाड़बाजी क्या है? अरे सर ये तो वही कहानी है, पोटेशियम आपने बताया फर्स्ट ग्रुप का है, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा वन होती है, और मैग्नीज आपको निकालनी है तो इसको एक्स मान लीजिए, एल्जेब्रिक सम को उसके चार्ज से इक्वेट कर दीजिए। ऑक्सीजन सर जनरली माइनस टू होता है तो चार ऑक्सीजन का माइनस टू ले लीजिए, तो it will be four into minus two and that will be the charge on the system, and the charge on the system is zero. So ultimately x can be calculated as plus seven. So without knowing the structure of this M N O four minus हम मैग्नीज के ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन इस मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं। यानी मुझे जरूरत नहीं है कि सर मैं बार-बार ये सब हरकत करूं, मैं आसानी से ये काम कर सकता हूं। इसी तरह से कोई और भी सिस्टम लिया जा सकता है जिसमें अगर आपको ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करनी हो तो उस केस में मुझे स्ट्रक्चर बनाने की जरूरत नहीं। K two C R two seven में अगर क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी हो तो सर मुझे स्ट्रक्चर वगैरह नहीं बनाना, मुझे समझ में आता है पोटेशियम टू होगा, क्रोमियम को टू एक्स ले लेते हैं, एक क्रोमियम की एक्स, दो की टू एक्स, और ऑक्सीजन जनरली हमारा माइनस टू होता है, so ultimately this will be equal to charge and X is equal to plus six, यानी क्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट इस जगह पर प्लस सिक्स देखने को मिलेगी। यानी ये किया जा सकता है, मतलब मैं ये बताना चाह रहा हूं कि मुझे स्ट्रक्चर नहीं, मैं ऐसे भी ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट कर सकता हूं, हम जानते हैं इस बारे में। ठीक, चलिए और आगे बढ़ते हैं। दूसरी बात यह थी सर ऑक्सीडेशन स्टेट से और क्या-क्या प्रिडिक्ट कर सकते हैं, तो दो बातें ऑक्सीडेशन स्टेट प्रिडिक्ट करके देती है। ब्रॉड वे में अगर देखा जाए तो एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ का भी एक, एक, एक तरीका है ऑक्सीडेशन स्टेट से कंपेयर करने का। जनरली कहा जाता है अगर एक एलिमेंट एक से ज्यादा ऑक्सी एसिड्स बना रहा है तो उसमें जिस जगह पर उस एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे ज्यादा है, और जनरली ये हैलोजन्स की ऑक्सी एसिड्स की जनरली आप बात करता है, तो जिस जगह पर ऑक्सीडेशन स्टेट जिस कंपाउंड के एलिमेंट की सबसे ज्यादा है वहां पर जो ऑक्सी एसिड बनेगा उसका एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ स्ट्रेंथ ज्यादा होगा जब ऑक्सीडेशन नंबर ज्यादा होगा। या बेसिक कैरेक्टर की बात करें तो बेस की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी जब ऑक्सीडेशन नंबर कम होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर करें तो तुम सब जानते हो HClO4 में ये क्लोरीन के ऑक्सी एसिड्स हैं, जिसमें क्लोरीन एक जगह पर तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है, एक जगह प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, एक जगह प्लस फाइव और एक जगह प्लस सेवन में। इन सारे ऑक्सी एसिड्स में अगर मैं कंपेयर करूं तो सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ HClO4 की होगी और सबसे कम HClO की, क्योंकि यहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे कम, यानी ऑक्सीडेशन स्टेट भी हमारा एसिडिक स्ट्रेंथ को गवर्न कर सकता है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है ऑक्सीडेशन स्टेट का, जो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है वो ये है, या उसका एप्लीकेशन, एलिमेंट के ऑक्सीडेशन स्टेट कभी-कभी ये भी प्रिडिक्ट करके देती है कि वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है या रिड्यूसिंग एजेंट है। यानी कहने का मतलब ये हुआ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो आदमी होना चाहिए जो सामने वाले से कहे कि मैं तुझे ऑक्सीडाइज कर दूंगा। अच्छा, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करने का मतलब सामने वाले के इलेक्ट्रॉन लूज करवाना। अब सामने वाला अगर इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो उन इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, वो मैं खा लूंगा। यानी मैं वो आदमी हूं जो खुद तुम्हारे इलेक्ट्रॉन लेकर रिड्यूस होने जा रहा है। यानी अगर मैं रिड्यूस होने जा रहा हूं तो मैंने तुम्हें ऑक्सीडाइज किया तो मैं एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होऊंगा। यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होगा जो खुद इलेक्ट्रॉन गेन करके रिड्यूस होता है, और रिड्यूसिंग एजेंट वो होगा जो खुद इलेक्ट्रॉन लूज करके ऑक्सीडाइज होता है। यानी कहने का मतलब यह हुआ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के लिए कहा जाएगा वो आदमी जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके खुद रिड्यूस होने जा रहा है, that is oxidising agent, और वो आदमी जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करके खुद ऑक्सीडाइज होने जा रहा है वो रिड्यूसिंग एजेंट के नाम से जाना जाता है। अब अगर मैं डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स की ऑक्सीडेशन स्टेट्स की बात करूं तो मुझे जो समझ में आता है, मैंने यहां जानबूझ के कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स लिखे हैं जिनकी ऑक्सीडेशन मैक्सिमम और minimum high oxidation states mention की है। जैसे कार्बन, कार्बन की maximum oxidation state plus four, minimum minus four हो सकती है। नाइट्रोजन हमारा प्लस फाइव से माइनस थ्री वेरी कर सकता है, फॉस्फोरस प्लस फाइव से माइनस थ्री वेरी कर सकता है, सल्फर प्लस सिक्स से माइनस टू वेरी कर सकता है, so on so on so on. अब अगर मान लीजिए कोई एलिमेंट मेरी अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है सपोज, तो अगर कोई एलिमेंट अगर मेरी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो मैं उससे क्या उम्मीद कर सकता हूं? मैं उससे यह उम्मीद कर सकता हूं कि वो और ज्यादा प्लस में नहीं जा सकता।
अब अगर वो और ज्यादा प्लस में नहीं जा सकता तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन लूज नहीं कर सकता, तो वो आदमी सिर्फ क्या कर सकता है, इलेक्ट्रॉन गेन। और अगर वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है तो खुद रिड्यूस हो सकता है सर, सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर देगा सर, वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। यानी इस ऑक्सीडेशन स्टेट को देखकर भी यह प्रिडिक्ट किया जा सकता है कि एक एलिमेंट हमारा ऑक्सीडाइजिंग नेचर का है या रिड्यूसिंग एजेंट का, रिड्यूसिंग नेचर का। यानी कहने का मतलब यह हुआ कि अगर कोई एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है, तो अगर वो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है तो वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है, खुद रिड्यूस हो सकता है, इसलिए सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा और वो एक बेहतरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा। और इसी तरह से अगर कोई एलिमेंट ऐसा है जो अपनी मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है तो वो सिर्फ इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है, अगर वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो सामने वाले को देकर उसको रिड्यूस करेगा, खुद एक बेहतरीन रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव कर सकता है। यानी ये तो उन लोगों के लिए बोला गया है जिनमें एलिमेंट अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट्स या मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट्स में है। लाइक this KMnO4 में मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट अभी मैंने पीछे दिखाई, वो प्लस सेवन, ये प्लस सेवन से सर नीचे आ सकता है, प्लस सेवन के ऊपर नहीं जा सकता, यानी इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा सर, गेन करेगा तो सामने वाले से लेगा, सामने वाले से लेगा तो सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, इसका मतलब ये एक बेहतरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्रोमियम, क्रोमियम अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में सर बेहतरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। एच टू एस ओ फोर सिर्फ अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में सल्फर प्लस सिक्स है, इसी तरह से ये भी प्लस सिक्स है, पी में फॉस्फोरस की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव है। सर ये सारे वो लोग हैं जो बेहतरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की तरह बिहेव कर सकते हैं। इसी तरह से जब आप मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट्स की बात करेंगे तो नाइट्रोजन इस जगह पर मिनिमम रिड्यूसिंग ऑक्सीडाइजिंग ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ये सर एक बढ़िया रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा क्योंकि खुद ये ऑक्सीडाइज हो सकता है। इसी तरह से सी एच फोर भी ये काम कर सकता है। यानी कहने का मतलब ये हुआ, आप कभी-कभी एलिमेंट्स को देखकर, कंपाउंड्स को देखकर उसके अंदर प्रेजेंट एक एलिमेंट के ऑक्सीडेशन स्टेट से यह अंदाजा लगा सकते हैं कि यह आदमी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का नेचर रखता है या रिड्यूसिंग एजेंट का। हां सर, ऐसे भी लोग हो सकते हैं जो बीच में फंसे हुए हैं। बीच में मतलब सर ऐसे भी हैं जो इलेक्ट्रॉन गेन भी कर सकते हैं, लूज भी कर सकते हैं, क्योंकि उनका जो सेंट्रल एटम है ना वो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट गेन कर चुका है ना वो मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट गेन कर चुका है, वो, वो कहीं बीच में है। तो ऐसे में सर वो अब ऑक्सीडाइज भी कर सकता है, सामने वाले को रिड्यूस भी कर सकता है, खुद रिड्यूस भी हो सकता है और खुद ऑक्सीडाइज भी हो सकता है। और ऐसे में सर इस तरह के लोग ऑक्सीडाइजिंग नेचर के और रिड्यूसिंग नेचर दोनों नेचर शो कर सकते हैं, जिसके तमाम एग्जाम्पल आपके सामने हो सकते हैं। जैसे SO2, SO2 को देखें तो सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर है सर, प्लस फोर है सर। सल्फर के बारे में आपने बताया था सल्फर माइनस टू से प्लस सिक्स वेरी करती, और अगर सल्फर माइनस टू से प्लस सिक्स वेरी करती है और आप अभी प्लस फोर में हैं तो सर आप इलेक्ट्रॉन ले भी सकते हैं, दे भी सकते हैं, यानी SO2 का दोनों बिहेवियर आपके सामने देखने को मिलेगा। मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ऑक्सीडेशन स्टेट्स को देखकर आप उस कंपाउंड के ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडाइजिंग नेचर या रिड्यूसिंग नेचर का अंदाजा लगा सकते हैं। चलिए और बात करते हैं। अब आते हैं बैलेंसिंग की, यानी किसी भी ऑक्सीडेशन, किसी भी रिएक्शन की, REDOX REACTION की बैलेंसिंग के बारे में अगर बात करें तो ये कैसे की जाती है। हालांकि हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी नहीं लगता क्योंकि हमसे बैलेंसिंग करने के स्टेप्स तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी दो स्टेप्स, दो मेथड्स हैं जो किसी भी REDOx REACTION की बैलेंसिंग में इन्वॉल्व हो सकते हैं। एक ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड है और एक आयन इलेक्ट्रॉन मेथड है। जो ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड है उसकी अगर मेथड की बात करें तो वो एग्जाम्पल हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड में रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों ही हो रहा है। तो सबसे पहले यह क्लियर है कि सर रिडक्शन ऑक्सीडेशन जहाँ दोनों हो रहा है, वहाँ पर आप चेक करिए कि रिडक्शन में इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफ़र कितने हैं और ऑक्सीडेशन में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कितने हैं। तो जितने भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र या ऑक्सीडेशन स्टेट का चेंज है, उनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखो मैं समझाता हूँ, यानी अगर मैं ध्यान से देखूँ तो ये एक रिएक्शन है जिसको मुझे बैलेंस करना है, ठीक है। अच्छा इसमें हो क्या रहा है सर, यहां ये this is oxidation state method. Sir इसमें मैग्नीज यहां पर प्लस सेवन है, यहां मैग्नीज प्लस टू है, आयरन यहां पर प्लस टू है, आयरन यहां पर प्लस थ्री है, बिल्कुल सही है सर। हो क्या रहा है सर, मैग्नीज प्लस सेवन से प्लस टू में जा रहा है। अगर मैग्नीज प्लस सेवन से प्लस टू में जा रहा है तो इसका मतलब सर ये पाँच मोल इलेक्ट्रॉन पर मोल गेन करेगा, ठीक है। सर आयरन यहाँ से प्लस टू से प्लस थ्री में जा रहा है तो सर आयरन एक मोल इलेक्ट्रॉन पर मोल लूज करेगा, यानी ये पाँच छोड़ रहा है वो एक छोड़ रहा है, क्लियर है सर। ऐसे में अगर मैं इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब सर यहाँ पाँच पाँच छोड़े जा रहे हैं तो पाँच से नीचे वाली इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ऊपर वाली इक्वेशन को वन से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देता हूँ, तो मुझे लगता है एक नेट इक्वेशन ये तैयार हो जाती है। और जैसे ही नेट इक्वेशन तैयार होगी, इसमें ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए वाटर का एडिशन कर दिया जाएगा। आप देख रहे हैं ऑक्सीजन यहाँ चार है, तो चार ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए आपको राइट हैंड साइड में चार पानी ऐड करने पड़ेंगे। लेकिन चार पानी ऐड करते ही हाइड्रोजन कहाँ से लाओगे, तो वो जो आठ एच बनेंगे वो एच प्लस जोड़कर लेफ्ट हैंड साइड में आप पूरी इक्वेशन को आसानी से बैलेंस कर सकते हैं। एक बड़ा ही आसान मेथड है, ऑक्सीडेशन कंसीडर किया, रिडक्शन कंसीडर किया, उसके बाद दोनों इलेक्ट्रॉन्स जहाँ जहाँ इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफर है उनको क्रॉस मल्टीप्लाई करके इलेक्ट्रॉन्स को खत्म कर दिया। यानी कहने का मतलब अगर यहाँ पाँच इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर है और नीचे एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर है तो ऊपर वाली इक्वेशन को एक से और नीचे वाली इक्वेशन को पाँच से मल्टीप्लाई करके दोनों को आपस में ऐड कर देंगे। उसके बाद ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए वाटर का एडिशन कर दिया जाएगा और उसको मैनेज करने के लिए H plus add कर दिए जाएँगे। दूसरा जो मेथड निकाला जाता है वो आयन इलेक्ट्रॉन मेथड। सर ये जो आयन इलेक्ट्रॉन मेथड है इसका भी एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए ये आयन इलेक्ट्रॉन मेथड, इस आयन इलेक्ट्रॉन मेथड में क्या कहा जा रहा है सर, इस आयन इलेक्ट्रॉन मेथड में कह रहे हैं कि आप सबसे पहले दो हाफ तैयार करिए जहाँ रिडक्शन हो रहा है और ऑक्सीडेशन हो रहा है। सर ये देखिए ये एक हाफ हो गया जिसको रिडक्शन हाफ कहेंगे और एक ये हाफ हो गया जिसको ऑक्सीडेशन। ये कैसे पता चला सर, देख लीजिए आप क्रोमियम के ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप गौर से देखें तो क्रोमियम के ऑक्सीडेशन स्टेट यहां प्लस सिक्स है और यहां क्रोमियम प्लस थ्री है। यहां कार्बन को देखें तो प्लस थ्री है और यहां कार्बन को देखें तो प्लस फोर है। सर छह से तीन रिडक्शन हाफ हो गया और तीन से चार ऑक्सीडेशन हाफ हो गया। अब क्या करें सर, जिन एलिमेंट्स का ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रहा है सबसे पहले उनके एटम्स को बैलेंस कर लीजिए। चलिए उनके एटम्स को बैलेंस कर लेते हैं। सर यहां दो क्रोमियम है, यहां एक ही क्रोमियम है तो यहां दो लगा देते हैं। यहां दो कार्बन है, यहां एक ही कार्बन था, यहां दो लगा देते हैं। सर इसका मतलब हमने जिस एलिमेंट का ऑक्सीडेशन हो रहा है उसको बैलेंस कर लिया, जिसका रिडक्शन हो रहा है उसको भी बैलेंस कर लिया। अब क्या करेंगे सर, उसके बाद मुझे सबसे पहले ऑक्सीजन को बैलेंस करना पड़ेगा, उसके लिए पानी का साथ खेलना पड़ेगा। सर साफ समझ में आता है, ऊपर सात ऑक्सीजन है, यहाँ एक भी ऑक्सीजन नहीं है, तो यहाँ सात ऑक्सीजन के लिए सात पानी जोड़ने पड़ेंगे। इसी तरह से यहाँ चार ऑक्सीजन है और यहाँ भी चार ऑक्सीजन है, तो इसका मतलब सर यहाँ पानी जोड़ने की जरूरत नहीं, यानी तीसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाता है। तीसरा स्टेप कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो नेक्स्ट स्टेप में हमें एटम्स बैलेंस करने के लिए, हाइड्रोजन एटम्स को बैलेंस करने के लिए H plus का एडिशन करना पड़ेगा। तो वहाँ सात पानी जोड़े गए तो यहाँ चौदह H plus ऐड कर दिए जाएँगे, जिसकी वजह से आपके H plus भी बैलेंस हो जाएँगे, ऑक्सीजन भी बैलेंस हो जाएँगे, और साथ ही साथ वो एलिमेंट जिसका ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हो रहा है वो भी बैलेंस हो जाएगा। अब बचा कौन सर? अब सिर्फ एक आदमी बचा सर, वो है इलेक्ट्रॉन्स। अब इलेक्ट्रॉन्स को बैलेंस करने के लिए या चार्ज को बैलेंस करने के लिए आपको इलेक्ट्रॉन्स के एडिशंस करने पड़ेंगे। और साफ दिखाई देता है सर, ऊपर वाले केस को देखें तो ऊपर वाले खेल में आ, साफ दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर टू नेगेटिव और 14 positive and 6 negative, that means कुल मिला के हमारे पास आ, इसको देखें टू नेगेटिव और 14 पॉजिटिव, तो इसका मतलब कुल मिला के 12 H plus, 12 positive charges ऐसे हैं जो यहाँ पर, और यहाँ पर पॉजिटिव चार्जेस देखें तो 6 पॉजिटिव है, यानी 12 पॉजिटिव को 6 पॉजिटिव में कन्वर्ट करने के लिए आपको 6 मोल इलेक्ट्रॉन्स ऐड करने पड़ेंगे। उसी तरह से नीचे भी आपने दो इलेक्ट्रॉन्स को ऐड कर लिया। कैसे सर? यहाँ टू नेगेटिव चार्ज है, यहाँ एक भी नेगेटिव चार्ज नहीं है, तो यहाँ टू नेगेटिव चार्जेस के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स को ऐड कर दिया जाए। उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स को कैंसिल करने के लिए नीचे वाली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे और आपकी नेट इक्वेशन तैयार हो जाएगी। यानी यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की बैलेंसिंग सबसे लास्ट में की जा रही और उस वाले केस में इलेक्ट्रॉन्स को पहले ही खेलकूद करके आप सीधे ही खत्म कर देते हैं। यानी बड़ा आसान सा मेथड है, ऑक्सीडेशन स्टेट मेथड भी आसानी से REDOx रिएक्शंस को बैलेंस कर सकता है और आयन इलेक्ट्रॉन मेथड भी REDOx REACTION को बैलेंस करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। क्लियर है? अब आते हैं दूसरे पार्ट पर। इस चैप्टर का सेकंड पार्ट है लॉ ऑफ इक्विवेलेंस क्या है, यानी इस चैप्टर को आप पढ़ क्यों रहे हैं। इस चैप्टर को पढ़ने का पर्पस यह है कि जब हमने मोल कॉन्सेप्ट से ये सवाल पढ़े थे, जब हम किसी भी रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस की बात करते थे, तो हमसे ये कहा जाता था कि आपको सवालों में मोल्स गिवन होंगे। यानी हमसे ये कहा जाता था सवालों में आपको हमेशा मोल्स प्रोवाइड किए जाएँगे, आप इन मोल्स को यूज करके आ, आ, मोल कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करिएगा और मोल कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करके आप जो है रिजल्ट कैलकुलेट कर लीजिएगा। ये बड़ा आसान सा मेथड होता है किसी भी रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस करने। तो हमने कहा सर कैसे करते थे, आपको पता ही है सर, एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन बनाई जाती थी, फिर हम लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करते थे, हमारे इतने तुम्हारे इतने, हम इतना बनेंगे, तुम इतना बनोगे, तुम खत्म हो जाओगे, तुम बच जाओगे, वगैरह वगैरह। उन तमाम एनालिसिस से आप किसी भी केमिकल रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस करके कितना प्रोडक्ट बनेगा, कितना रिएक्टेंट बचेगा, कितने ग्राम हमारे, कितने ग्राम तुम्हारे, सब कैलकुलेट कर लेते थे। यहाँ पर फर्क इतना है कि सर सवाल तो आज भी ऐसे ही होगा, सवाल तो आज भी ऐसे ही पूछा जाएगा कि मेरे पाँच मोल तुम्हारे कितने मोल से रिएक्ट करते हैं, लेकिन इस बार रिएक्शन नहीं दी जाएगी और इस बार सवाल इतना सिंपल नहीं होगा कि रिएक्शन आप लिख पाए। सर ऐसा भी तो हो सकता है ना, रिएक्शन अगर आप ना दें तो रिएक्शन हम खुद लिख लेंगे। सर ऐसी क्या बात आती है, सर आप कैसी बातें कर रहे हैं, नाइट्रोजन हाइड्रोजन को मिला के अमोनिया बनती है, आप मत दीजिए हम लिख लेंगे। कैल्शियम कार्बोनेट की हीटिंग करने से कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 बनती है, हम लिख लेंगे सर। लेकिन तुम सोचो कितना लिख लोगे, स्टेनस ऑक्सलेट एसिडिक मीडियम में KMnO4 से रिएक्ट कर रहा है, आप लिख लोगे। Sir ferrous oxalate acidic medium में K2Cr2O7 से रिएक्ट कर रहा है, आप लिख लोगे। सर ऐसी तमाम रिएक्शन है जो हमें नहीं आती, हम हर रिएक्शन को नहीं लिख सकते। तब तो ऐसे में सर रिएक्शन आप दे दीजिएगा, नहीं देंगे, आपको आती है नहीं आती, तो सर ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, आप दे नहीं रहे, हमें आती नहीं, तो हम ये मोल कॉन्सेप्ट कैसे लगाएँगे जिसकी प्रायर रिक्वायरमेंट हम सारे लोग जानते हैं। इसकी एक ही रिक्वायरमेंट है इस लॉ, इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने की, and that is a chemical equation और in fact a balance chemical equation. यानी अगर मेरे पास अब बैलेंस इक्वेशन नहीं है तो फिर मोल कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना असंभव। तो ऐसे में क्या करेंगे सर? ऐसे में सर सवाल तो यहीं से स्टार्ट होगा, रिजल्ट तक पहुँचना है तो क्या करें? सवाल अगर यहीं से स्टार्ट होगा, रिजल्ट तक पहुँचना है और बैलेंस केमिकल इक्वेशन नहीं है तो आप फिर ये कॉन्सेप्ट नहीं लगा सकते। सर आपको रास्ता बदलना पड़ेगा। रास्ता क्या बदलेंगे सर? आप पहले मोल से यहाँ चले जाइए और ये होगा आपका इक्विवेलेंस। और इक्विवेलेंस के पास जाने के बाद अब आप एक नया कॉन्सेप्ट सीख लीजिएगा जिसको इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट कहा जाता है या लॉ ऑफ इक्विवेलेंस कह सकते हैं, जिसको इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट कहते हैं। और उसके बाद सर आप रिजल्ट निकाल लीजिएगा और ये रिजल्ट वही है जो आप निकालना चाह रहे थे, सेम, बस फर्क इतना है सर पहले आप आसानी से निकाल पा रहे थे, अब आपको रास्ता बदलना पड़ेगा। और इस पूरे रास्ते में मुझे ऐसा लगता है सिर्फ दो बातें हैं। पहली बात, यहाँ से यहाँ जाने का तरीका क्या है और यहाँ से यहाँ जाने का सिर्फ एक ही तरीका है सर। यहाँ से यहाँ जाने के लिए आपको एक ब्रिज तय करना है, एक रास्ता तय करना है जिसको एन फैक्टर के नाम से जाना जाता है। कुछ जगहों पर इसको वैलेंसी फैक्टर भी, अ, कहते हैं। तो अगर मुझे ये एन फैक्टर, अ, पता चल जाए उस सब्सटेंस का जिसके मोल्स दे रखे हैं, तो मैं आसानी से उस मोल्स को इक्विवेलेंट्स में कन्वर्ट कर लूँगा। और इक्विवेलेंट्स में कन्वर्ट करने के बाद सर मुझे ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट और सिखा दीजिएगा। इस कॉन्सेप्ट को सीखकर मैं अपने सवाल से रिजल्ट निकाल लिया करूँगा। मुझे बैलेंस केमिकल इक्वेशंस ना दी गई हो तो भी दिक्कत नहीं है, मैं रिजल्ट कैलकुलेट कर लूँगा। यानी मुझे लगता है इस पूरे लॉ ऑफ इक्विवेलेंस या नए चैप्टर में जिसमें आपके रिएक्शंस की क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर रहा है, उसके लिए आपको सिर्फ दो चीजें सीखनी थी, एक एन फैक्टर कैलकुलेशंस क्या है और एक लॉ ऑफ इक्विवेलेंस क्या है। उसके बाद आप हर तरह के कैलकुलेशंस को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? यानी अगर मुझे देखना है या मुझे समझना है तो मुझे यही बात समझ में आती है कि जो एन फैक्टर कैलकुलेशंस हैं वो क्या है और अलग-अलग सब्सटेंसेस के लिए एन फैक्टर कैलकुलेट कैसे किए जाते हैं। तो अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो ये, अ, एन फैक्टर कैलकुलेशंस ये कहती हैं कि आप एसिड्स की एन फैक्टर जनरली किस तरह के मॉलिक्यूल्स होंगे जो केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व होंगे। सर एसिड्स होंगे, आप बेस होंगे, सॉल्ट्स होंगे, यही सबसे लोग होते हैं। तो सर एसिड्स के लिए कहा जाता है कि जो एन फैक्टर होंगे वो उसके अंदर पड़े हुए, आ, उस पर्टिकुलर रिएक्शन में जितने भी एच प्लस रिप्लेस हो रहे हैं that will be the N factor. हम ये नहीं कह रहे कि उसके अंदर जितने एच प्लस रिप्लेस हो सकते हैं, जितने हो सकते हैं that is basicity. समझिएगा बात, यानी जितने हो सकते हैं उसे बेसिसिटी कहा जाता है। Just like H two S O four suppose, अगर मैं H two S O four की बात करूँ तो H two S O four के पास दो एच ऐसे हैं जो रिप्लेस हो सकते हैं, so the basicity is 2, this is the basicity. और मैं ये नहीं कह रहा कि इसका एन फैक्टर भी 2 होगा, क्यों sir? It depends on the reaction. हो सकता है किसी रिएक्शन में एच टू एस ओ फोर के दोनों एच रिप्लेस हो जाए, अगर उसके दोनों एच रिप्लेस हो रहा है तो सर उसका एन फैक्टर भी 2 होगा। हो सकता है किसी रिएक्शन में NaOH कम है, बेस कम है, तो उसका एक ही एच रिप्लेस करेगा, और अगर उसका एक ही एच रिप्लेस करेगा तो उसका एन फैक्टर 1 होगा। यानी कहने का मतलब यह हुआ, बेसिसिटी का मतलब जितने मैक्सिमम रिप्लेस हो सकते हैं, that is known as basicity, and the N factor will be less than the basicity of an acid, यानी और इक्वल टू द बेसिसिटी। यानी कहने का मतलब यह हुआ, अगर मैं H2SO4 की बात कर रहा हूं तो H2SO4 NaOH से रिएक्ट करके ये एक हरकत कर सकता है। अगर H2SO4 ने ऐसी हरकत की तो उसने अपने दोनों H हटवा दिए, तो ऐसे में इसका एन फैक्टर 2 होगा। और अगर यही H2SO4 NaOH के साथ दोबारा रिएक्ट करे जिसमें NaOH का अमाउंट कम हो, तो ऐसे में सर NaOH सिर्फ एक H को ही रिप्लेस कर पाएगा, और ऐसे में एक H के रिप्लेस करने की वजह से H2SO4 का एन फैक्टर सिर्फ 1 ही कंसीडर किया जाएगा। यानी ये एक ऐसा आदमी है जिसकी बेसिसिटी यहां पर भी 2 है, यहां पर भी 2। सर बेसिसिटी का रिएक्शन से कोई लेना देना नहीं है sir, basicity is a fix value, जितने maximum replaceable H plus ions है that is basicity. Reaction में कितने रिप्लेस हो रहे हैं that is the N factor, and reaction to reaction उस सब्सटेंस के एन फैक्टर बदल सकते हैं। यानी किसी रिएक्शन में H2SO4 का एन फैक्टर 1, किसी में 2, कुछ भी हो सकता है। और इन एन फैक्टर को यूज करके ही मैं सब्सटेंसेस के इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकता हूं, जो कि molecular weight upon N factor से निकाले जाते हैं। और मेरे ख्याल से सब लोग इस बात को एग्री करोगे कि ये जो आपने फॉर्मूला लिखा है, ये फॉर्मूले में numerator is always a constant value. समझते हो बात को? This remains always a constant. Molecular weight का किसी भी रिएक्शन से कोई लेना देना नहीं, लेकिन सर एन फैक्टर का रिएक्शन से लेना देना है, क्योंकि अलग-अलग रिएक्शंस में एन फैक्टर बदलते रहेंगे, जिसकी वजह से इक्विवेलेंट वेट उसी सब्सटेंस का वो बदलता रहेगा। लेकिन molecular weight sir H2SO4 का 98 होता है तो 98 ही रहेगा सर। किसी रिएक्शन में उसका इक्विवेलेंट वेट 98 होगा तो किसी रिएक्शन में उसका इक्विवेलेंट वेट 98 बाई 2 होगा। That depend sir कि उसका एन फैक्टर अब क्या इन्वॉल्व हो रहा है। क्लियर है ये? समझ में आया? दूसरी बात जो याद रखने की चाहिए हमें वो ये कि जो हमारे एसिड्स हैं उन एसिड्स के एन फैक्टर्स में या बेसिसिटी में मुझे तीन लोगों के बारे में अलग से जरूर याद रख लेना चाहिए। एक H3PO3 है जिसकी बेसिसिटी जो होती है वो देखने में जैसी लगती है वैसी नहीं होती, इसकी बेसिसिटी 2 होती है, इसीलिए कहा जाता है कि इसका जो एन फैक्टर है क्या होगा भाई, इसका एन फैक्टर 1 या 2 में से कुछ भी हो सकता है एज एन एसिड, समझो बात। और इसी तरह से अगर आप H3PO2 की बात करते हैं तो H2PO2 की बेसिसिटी देखने से, अ, 3 लगती है, लेकिन एक्चुअली इसकी बेसिसिटी 1 है और इसी वजह से इसका N factor as an acid वो बहुत से बहुत कुछ हुआ तो 1 हो सकता है। यानी मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये जो लोग हैं हमारे, इन दोनों लोगों को हमें ध्यान रखना है। और साथ ही में एक बात और, बोरिक एसिड H3BO3 जिसकी देखने से बेसिसिटी, अ, 3 लगती है, लेकिन इसका जो एन फैक्टर निकल के आएगा वो हमेशा, अ, 1 निकल के आएगा। समझिए।
यानी कहने का मतलब यह हुआ कि ये चारों लोग, तीनों लोग ऐसे हैं जिनको हमें याद करके जाना चाहिए। यानी जितना देखने से लग रहा है ऐसा नहीं है, ये एक्चुअली वो लोग हैं जिनका एन फैक्टर देखने से, अ, कुछ और या बेसिसिटी देखने से कुछ और लगती है, लेकिन होती, अ, कुछ और। तो मुझे ये बात ध्यान रखनी पड़ती है। मुझे लगता है जेई के पेपर में पहले बात पूछ भी चुका है कि इन चारों एसिड्स में से वो कौन सा एसिड है जिसकी बेसिसिटी एचसीएल जितनी होती है, और एचसीएल की बेसिसिटी 1 होगी, एक ही एच है, 1 ही होगी। और एस थ्री बी ओ थ्री एक ऑप्शन था, एस थ्री बी ओ थ्री को टिक करना था क्योंकि इसकी बेसिसिटी 1 ही होती है। वाटर के अंदर S three B O three boron के इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी की वजह से सिर्फ एक एच प्लस या S three O plus release कर पाता। ठीक है, चलिए और बात करते हैं। बेसिस की बात करें इसमें कोई झंझट नहीं, कोई एक्सेप्शन नहीं है। जितने आप OH माइनस रिप्लेस करवाएँगे अपने अंदर से, that is basic nature आपका। अब वैसे एक और डेफिनेशन अगर देखा जाए तो जितने आप H plus एक्सेप्ट करेंगे वो भी आपके बेसिक नेचर को ही दर्शाएगा। यानी अगर ब्रॉड वे में डेफिनेशंस की बात करें तो नंबर ऑफ OH माइनस जो आप एक मोल बेस रिप्लेस करवाता है that is basicity. और फिर वही है जितने OH एक्चुअली है वो उसकी एसिडिटी के नाम से जाने जाते हैं, रिप्लेस कितने हो रहे हैं that is a different case. यानी कहने का मतलब यह हुआ कि अगर मान लीजिए आप NaOH की बात करते हैं तो सर एक ही आपकी एसिडिटी है और आपका एन फैक्टर भी एक ही होगा क्योंकि आपके पास एक ही OH, आप एक ही OH रिप्लेस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात करते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के केस में आपका बेस एन फैक्टर 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, आप दोनों OH रिप्लेस कर सकते हैं और आप एक OH भी रिप्लेस कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड की बात करें तो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का एन फैक्टर 1, 2 या 3 में से कुछ भी हो सकता है, आप एक एच भी OH रिप्लेस करवा सकते हैं, दो भी करवा सकते हैं और तीनों भी। लेकिन अगर कोई पूछे what is the acidity of aluminium hydroxide, the acidity is 3. Maximum replaceable, that is acidity. Just like maximum replaceable H, they will be basicity for acids. Similarly, maximum replaceable OH minus will be the acidity of bases. Clear? अब मेन पॉइंट पर आते हैं। मेन पॉइंट है हमारा सॉल्ट। सॉल्ट्स के एन फैक्टर कैसे कैलकुलेट करेंगे? सॉल्ट्स के एन फैक्टर के बारे में बताया जाता है, सॉल्ट्स को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं। पहला वो सॉल्ट ले लेते हैं जिसमें किसी भी एटम की oxidation state throughout the reaction change नहीं हो रही है, और ऐसे में सॉल्ट्स का एन फैक्टर होगा N factor is equal to total cationic, total cationic और total anionic charge, total cationic और टोटल एनायनिक चार्ज। यानी ये तब होगा जब आपका, अ, किसी भी तरह का एटम, किसी भी तरह का एटम का ऑक्सीडेशन नंबर चेंज नहीं हो रहा। जस्ट लाइक सपोज, अ, CaCO3 अगर किसी रिएक्शन में इन्वॉल्व है और आपसे पूछा जा रहा है बताइए CaCO3 का एन फैक्टर क्या है, तो अब आप बता दीजिएगा कि भाई यहाँ पर कैल्शियम एल्कलाइन अर्थ मेटल है सेकंड ग्रुप का प्लस टू, कार्बन आप चेक कर लीजिए plus four, oxygen minus two, यहाँ पर calcium plus two, oxygen minus two, carbon plus four, oxygen minus two. Sir ना कैल्शियम बदल रहा है, ना कार्बन बदल रहा है, ना ऑक्सीजन बदल रहा है। और ऐसे में जो मुझे समझ में आता है वो ये कि ये हमारा सॉल्ट है जिस जो किस कैटेगरी को बिलोंग करता है, जो इसी कैटेगरी को बिलोंग करता है, और इस कैटेगरी के बिलोंग करने वाले का आंसर कैटायनिक चार्ज या एनायनिक चार्ज से निकाला जाता है। What is the cation of calcium carbonate? Plus two. And what is the anion of calcium carbonate? Carbonate ion. So the N factor is either cationic or anionic, that is N factor is 2.
यानी कहने का मतलब ये हुआ ऐसे सॉल्ट जिसमें किसी भी एलिमेंट की ऑक्सीडेशन नंबर चेंज नहीं हो रही है, ऐसे सॉल्ट्स में ऑक्सीडेशन नंबर उनका कैटायन या एनायन का चार्ज डिसाइड करता है। क्लियर? दूसरी, दूसरी कैटेगरी का ऐसा भी सॉल्ट हो सकता है जिसमें कोई एक आदमी अपना ऑक्सीडेशन नंबर चेंज कर रहा हो और किसी सिंगल किसी एक ही आदमी में कन्वर्ट हो रहा हो। जैसे सर MnO4 है, सर हमने सुना है MnO4 जो है वो एसिडिक मीडियम में Mn plus two में कन्वर्ट होता है, बिल्कुल सही सुना है सर। ऐसे में सर अपना एक आदमी एक ऑक्सीडेशन नंबर चेंज करके किसी एक ही एलिमेंट में कन्वर्ट भी हो रहा है सर, ऐसे में एन फैक्टर कैसे निकालेंगे? तो ऐसे में जो एन फैक्टर निकल के आता है, ऐसे में N factor is तो, अ, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर, यानी ऐसे में एन फैक्टर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर से निकल के आएगा, यानी पर मोल जितने इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर, जितने मोल्स इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर वो आदमी कर रहा है, that will be the N factor per mole. यानी कहने का मतलब ये हुआ, यहां मैग्नीज को देखें तो यहां मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन और यहां पर क्योंकि सर एक प्लस टू है तो प्लस सेवन से प्लस टू सर पांच मोल इलेक्ट्रॉन ये एक्सेप्ट कर रहा है sir, no doubt per mole the N factor is five, यानी इस केस में इसका एन फैक्टर, अ, फाइव कंसीडर किया जाए। इसी तरह से अगर मैं बेसिक मीडियम की बात करता तो बेसिक मीडियम में मैग्नीज के बारे में यह बोला जाता है कि मैग्नीज का जो प्लस सेवन स्टेट है वो प्लस सिक्स में कन्वर्ट हो जाता है और ऐसा ये बेसिक मीडियम में करता है। और अगर ये बेसिक मीडियम में ऐसा करता है तो मुझे लगता है बताने की जरूरत नहीं है, ये प्लस सेवन है, ये प्लस सिक्स है, चेंज वन का है, so the N factor will be one. In fact ये तक कहा जाता है कि KMnO4 में, आ, KMnO4 में यह तक कहा जाता है कि जो KMnO4 में, आ, न्यूट्रल मीडियम या स्लाइटली बेसिक मीडियम अगर लिया जाए, यानी न्यूट्रल मीडियम की बात करें या फिर, आ, स्लाइट बेसिक मीडियम की बात करें, तो जो मैग्नीज है वो हमारा प्लस फोर में कन्वर्ट होता है। यानी ऐसे में अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहां का मैग्नीज आपका प्लस सेवन है, यहां प्लस फोर है, चेंज आपका तीन का आएगा, so N factor will be three. यानी कहने का मतलब यह हुआ कि आप जब आप ऐसे, अ, सॉल्ट्स की बात करते हैं जिसमें एक आदमी अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट सिर्फ बदल रहा होता है, तो ऐसे में जितने भी इलेक्ट्रॉन वो गेन या एक्सेप्ट कर रहा है that will be the N factor. लेकिन सर ऐसे भी सॉल्ट्स हो सकते हैं जिसमें एक आदमी अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट बदल रहा हो और एक से ज्यादा लोगों में कन्वर्ट हो रहा हो, जैसे कि सर मैग्नीज, यहां पर, यहां पर मैग्नीज प्लस सेवन और ये मैग्नीज घटकर प्लस फोर में भी जा रहा है और घटकर प्लस टू में भी जा रहा है। ऐसे में जब आप एन फैक्टर कैलकुलेट करेंगे तो पर मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कितना हुआ वो आपको चेक करना पड़ेगा। तो सात दिखाई देता है, सात से चार का मतलब तीन इलेक्ट्रॉन्स ये एक्सेप्ट कर रहा है। इसी तरह से सात से दो का मतलब ये पांच इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है। लेकिन सर सिर्फ एक बात इंपॉर्टेंट लग रही है वो ये कि, अ, इन दो लोगों में से एक आदमी सात से चार में और एक आदमी सात से दो में जा रहा है, यानी यहां पर ये तीन मोल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है और यहां पर ये पांच मोल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, यानी टोटल इलेक्ट्रॉन्स जो एक्सेप्ट किए गए, टोटल एक्सेप्टेड इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो कितने होंगे, वो एट होंगे by two moles of Mn plus seven, eh, sorry, हाँ, Mn plus seven. Mn plus seven के दो मोल ये हरकत कर रहे हैं। तो अगर पर मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर की बात करते हैं सो पर मोल इलेक्ट्रॉन गेन कितने हुए, सो पर मोल जो इलेक्ट्रॉन गेन हुआ, पर मोल इलेक्ट्रॉन गेन जो हुआ वो हुआ eight by two and that is four. So the N factor of Mn plus seven in this reaction will be four.
समझिए, ये यूनिक एग्जांपल्स हैं जो जेई के लेवल पर, मेंस लेवल पर हमसे पूछे जा सकते हैं। सिंपल रिएक्शंस होंगी, आपको सिंपल तरीके से एन फैक्टर कैलकुलेशंस करनी पड़ेंगी। दूसरा ये भी हो सकता था यहां पर, यहां पर two M N plus seven की जगह three M N plus seven होता, जिसमें एक हिस्सा इधर आ जाता। यानी कहने का मतलब ये हुआ, ये भी पॉसिबिलिटी थी जिसमें आप कहते कि three M N plus seven जो है वो जा रहा है two M N plus two plus M N plus four में, यह भी बिल्कुल पॉसिबल है। ऐसे में अगर आपको इसका एन फैक्टर कैलकुलेट करना हो तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? बड़ा आसान है सर, सात से दो में आप आ रहे हैं, हाँ बिल्कुल आ रहे हैं, तो सर सात से दो में आप जा रहे हैं, पांच खा रहे हैं, ठीक है, लेकिन सर तीन में से दो लोग ये हरकत कर रहे हैं, तो इसका मतलब टोटल आपने दस खा लिए। क्लियर है ये? इसी तरह से सात से चार में तो सर सीधे सीधे तीन, यानी इसने दस खा लिए, इसने तीन खा लिए, टोटल कितने खा लिए सर? टोटल आपने थर्टीन खा लिए। कितने लोगों ने सर? तीन लोगों ने, तो पर आदमी कितना खाएगा? Thirteen by three. So the N factor will be thirteen by three. यानी तीन में से दो लोग प्लस टू में कन्वर्ट हुए, तो कितना इलेक्ट्रॉन गेन हुआ? सात में से दो पांच, एक की वजह से, तो दो की वजह से दस हो गया, और फिर एक जो है वो सात से चार में जा रहा है, यानी तीन वो खा लेगा, तो दस और तीन तेरह, टोटल तीन मोल ने तेरह मोल खाए, तो पर मोल कितना खाया गया? Thirteen by three. So the N factor is thirteen by three. ये वो केस होगा जिसमें एक ही आदमी एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट्स में कन्वर्ट हो रहा है। दूसरा केस ऐसा भी बन सकता है जिसमें एक एलिमेंट ये कहे कि मैं तो रिड्यूस हो रहा हूं, दूसरा एलिमेंट ये कहे मैं भी रिड्यूस हो रहा हूं, यानी एक ऐसा सॉल्ट जिसमें एक से ज्यादा लोग रिड्यूस हो रहे हो या ऑक्सीडाइज हो रहे हो, तो एन फैक्टर कैसे निकाला जाएगा? तो अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है एक से ज्यादा लोग, देखिए इसमें क्या लिखे हैं, salts in the reaction in the react in that manner when two types of atoms in the salts they are going under oxidation state change, both atoms are either getting oxidized or getting reduced. तो ऐसे में अगर both the atoms are oxidized, both the atoms are getting oxidized, in that case n factor कितना होगा? In that case n factor is equal to total moles of electrons lost by per mole of the salt, per mole of salt. और अगर ऐसा हो रहा है जिसमें both the atoms are getting reduced, उस केस में n factor is equal to total moles of electrons gained by per mole of salt. ये उसका एन फैक्टर होगा। यानी मैं इस एग्जांपल से समझने की कोशिश करता हूं, जब both the atoms are getting oxidise तो क्या होगा, जब both the atoms are getting reduce क्या होगा। ऑक्सीडाइज हो रहा है, मैंने भी छोड़ा, तुमने भी छोड़ा इलेक्ट्रॉन, तो इसका मतलब टोटल कितने छोड़े? N factor. मैंने भी लिया, तुमने भी लिया, टोटल कितने लिए? एन फैक्टर खत्म हो गया। यानी एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बात करूं तो बहुत सीधी सी बात कर रहा हूं मैं कि मान लीजिए मेरा एक आदमी है, जैसे मान लेते हैं F E C two O four और F E C two O four convert हो रहा है F E plus three और सी ओ टू में।
अब इसका मतलब ये हुआ सर एक ऐसा सॉल्ट है जिसमें एक आदमी ऑक्सीडाइज हो रहा है, दूसरा भी ऑक्सीडाइज हो रहा है, कौन है वो आदमी, चलिए चेक करते हैं। सर आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट यहां प्लस टू है और यहां कार्बन प्लस थ्री है, आयरन यहां प्लस थ्री है और यहां कार्बन प्लस फोर है। सर आयरन दो से तीन जा रहा है सर, एक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, बहुत बढ़िया। कार्बन तीन से चार जा रहा है, एक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, एक carbon atom, and since you have two carbon atoms so ultimately आपने दो मोल इलेक्ट्रॉन लूज किए। मैंने भी छोड़ा, तुमने भी छोड़ा, टोटल कितने छोड़े, तीन मोल, पर मोल कितने छोड़े, तीन, so the N factor will be three. यानी कहने का मतलब ये हुआ कि ऐसा सॉल्ट जिसमें एक से ज्यादा लोग ऑक्सीडाइज करते हैं, उनमें सारे लोग अपना टोटल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर जोड़ दें, आपको एन फैक्टर मिल जाएगा। ऐसा केस जिसमें एक से ज्यादा लोग रिड्यूस कर रहे हैं, ऐसे में अगर आप एन फैक्टर कैलकुलेट करना चाहते हैं तो भी आप अपने सारे इलेक्ट्रॉन जोड़ दें, क्योंकि तब आप गेन निकालेंगे। यानी मान लीजिए Fe NO3 whole thrice ये रिड्यूस कर रहा है Fe plus two और NO में। अब ऐसे में अगर आप एन फैक्टर कैलकुलेट करना चाहते हैं तो सर देखिए आयरन यहां प्लस थ्री है, नाइट्रोजन यहां प्लस फाइव है, आयरन यहां प्लस टू है, नाइट्रोजन यहां प्लस टू है। सर ये तीन से दो में जा रहा है, रिड्यूस हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। नाइट्रोजन यहां पांच से दो में आ रहा है, तीन मोल इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, एक नाइट्रोजन, और क्योंकि आपके पास तीन नाइट्रोजन है तो आपने तीन इंटू तीन नाइन मोल गेन किए, एक मैंने तीन आप नौ आपने, यानी कुल मिला के दस मोल इलेक्ट्रॉन गेन किए। So the N factor of this ferric nitrate in this reaction is ten. मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ये बहुत ही आसान सा केस है। अगर आपको ये समझ में आ जाए कि एक ऐसा सिस्टम दे रखा है जिसमें एक आदमी अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट, अब एक आदमी की ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रही है, यानी वो ऑक्सीडाइज हो रहा है, और उसी सॉल्ट का दूसरा एलिमेंट भी ये कह रहा है कि मैं भी ऑक्सीडाइज हो रहा हूं, तो अगर किसी सॉल्ट को ऐसी कैटेगरी में डाला जा रहा है जिसमें एक से ज्यादा लोग ऑक्सीडाइज होते हैं तो total electron loss will be the N factor. अगर वो सॉल्ट एक ऐसी कैटेगरी में है जिसमें एक से ज्यादा लोग रिड्यूस हो रहे हैं तो total electron gain will be the N factor. और ऐसा भी हो सकता है एक ऐसा सॉल्ट हो जिसमें इस सॉल्ट का एक आदमी ऑक्सीडाइज हो रहा हो और दूसरा आदमी रिड्यूस कर रहा हो, तो ऐसे में उस सॉल्ट का एन फैक्टर वो लेन या देन से निकाला जा सकता है। यानी one atom is getting oxidized and another atom is getting reduced, in that case the N factor is like KClO3 gives KCl plus O2। अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहां chlorine plus five, oxygen minus two, chlorine minus one, oxygen zero, minus two से जीरो में जाना इलेक्ट्रॉन लॉस होता है, that is oxidation. कितने का? दो का, यानी माइनस टू से जीरो में दो छोड़ेंगे, लेकिन तीन ऑक्सीजन है तो छह छोड़ेंगे, यानी टू इंटू थ्री आपने सिक्स मोल्स इलेक्ट्रॉन छोड़े। और क्लोरीन प्लस फाइव से माइनस वन में जा रहा है, प्लस फाइव से माइनस वन का मतलब छह मोल इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, प्लस फाइव से माइनस वन, माइनस वन समझते हैं कितने का चेंज आया, सिक्स का, तो यानी मैंने छह छोड़े, तुमने छह ले लिए, so the N factor will be लेन या देन, that is six. यानी अगर ये लॉस गेन बराबर है the N factor will be loss और gain. If loss gain is not same then the N factor will be mod of loss minus gain. यानी कहने का मतलब ये हुआ if loss is equal to gain then the N factor is लॉस और गेन, ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा point, if loss is not equal to gain, in that case N factor is mod of loss minus gain. यानी अगर ये लेन देन बराबर ना होता, यहां तो छह छह है तो बराबर है तो कुछ भी ले लो, लेन या then, that is the N factor, that is 6। लेकिन अगर ये बराबर नहीं होता, वो 6 छोड़ता और वो 4 बुला लेता, तो difference will be the N factor, that is 2। बस इस बात का ध्यान रखेंगे। और ये यूनिक एग्जांपल्स होंगे जो हमसे जेई के पेपर में अगर पूछे जाते हैं तो सिर्फ वही बच्चा कर पाएगा जिसने एक डीप नॉलेज गेन कर रखी होगी। चलिए और आगे बात कर-, करते हैं। इसमें अब नेक्स्ट पॉइंट आता है, वो सॉल्ट्स जो डिस्प्रोपोर्शनेट करते हैं, ऐसे में एन फैक्टर कैलकुलेशंस कैसे की जाएंगी। तो अगर कोई सॉल्ट डिस्प्रोपोर्शनेट कर रहा है या कोई एलिमेंट, कोई कंपाउंड अगर डिस्प्रोपोर्शनेट कर रहा है, तो ऐसे में एन फैक्टर कैलकुलेशन के लिए मुझे उसकी बैलेंसिंग देखनी पड़ेगी और ये चेक करना पड़ेगा कि वो पर मोल कितने मोल इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर कर रहा है। जैसे यहां पर अगर मैं देखूं तो मैं एक रिडक्शन हाफ बनाऊंगा, O two minus converts into O minus two, और एक ऑक्सीडेशन हाफ बनाऊंगा, ऑक्सीजन की माइनस ऑक्सीडेशन स्टेट वो जीरो में कन्वर्ट हो रही। उसके बाद मैं इस रिएक्शन को, इस एलिमेंट, इस सिस्टम को बैलेंस करूंगा यहां 2 लगाकर। उसके बाद इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेक करूंगा, माइनस वन से माइनस टू एक इलेक्ट्रॉन खा रहा हूं, 2 की वजह से 2 इलेक्ट्रॉन खा रहा हूं, माइनस वन से 0 एक इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा हूं, 2 की वजह से 2 इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा हूं। अब मैं इन दोनों रिएक्शंस को आपस में बैलेंस करूंगा, it will be 2 times O two, that is minus one oxidation state वाला, and that is 2 oxygen minus two वाला plus O two. Sir this is the balance equation. यानी 2 mole, what is this? This is hydrogen peroxide, two H two O two. What is this? Sir, this is oxide of hydrogen, that is H2O, plus this is O2. So this is the balance equation. According to this balance equation, साफ दिखाई देता है कि 2 मोल H2O2 वो 2 मोल इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर कर रही है, यानी 2 मोल H two, H two O, H two O ने, अ, अ, H two O two ने 2 मोल इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर किया। जो भी नेट ट्रांसफर है that is the this cancelled electron, यानी net transfer of electron is 2 by 2 moles of H2O2. So the per mole transfer will be the 1, यानी 2 मोल H2O2 के होंगे और वो 2 मोल इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर करेंगे, तो ऐसे में per mole transfer will be 2 by 2, that is 1. So the N factor is equal to 1. यानी in this disproportionation reaction the N factor of H2O2 is 1. यानी H2O2 का अगर किसी भी मॉलिक्यूल का अगर वो डिस्प्रोपोर्शनेट कर रहा है, आपको उसका एन फैक्टर निकालना है, तो आप फटाफट रिएक्शन को बैलेंस करके पर मोल इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर चेक कर लीजिए, और वो पर मोल इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर वो इलेक्ट्रॉन्स कंसीडर किए जाएंगे जो कैंसिल हो रहे हैं। सपोज ऊपर 1 होता नीचे 2 होता, तो आप ऊपर वाले को टू, वन, टू से मल्टीप्लाई करते, तो आप इलेक्ट्रॉन जो लेते कैंसिल वाले वो 2 लेते। तो जितने मोल्स ऑफ सब्सटेंसेस हैं वो जितने मोल इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर कर रहे हैं, that is वो इलेक्ट्रॉन्स जो आपस में कैंसिल हो रहे हैं, that is वो आपका पर मोल ट्रांसफर से ही आपका वो एन फैक्टर कैलकुलेट किया जा सकता है।
क्लियर है? नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो छोटे से टाइट्रेशंस के बारे में बात की जा सकती है। Simple titrations, back titrations, double titrations, हम इस बारे में थोड़ा सा जानते भी हैं। जिस लेवल पर अभी हम तैयारी कर रहे हैं उसमें हमें जो समझ में आता है वो सिंपल टाइट्रेशन एक इंपॉर्टेंट कैटेगरी होगी, जिसमें मेनली दो तरह के टाइट्रेशंस इन्वॉल्व है, एक एसिड बेस्ड टाइट्रेशन और एक रिडॉक्स टाइट्रेशन। एसिड बेस्ड टाइट्रेशन में बड़ा क्लियर है सर, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस ये कहता है कि जब दो लोग आपस में रिएक्ट करते हैं तो ऐसे में दोनों लोगों के इक्विवेलेंट्स आपस में बराबर होते हैं, और इक्विवेलेंट्स निकालने का तरीका नॉर्मेलिटी इनटू वॉल्यूम होता है। यानी एक एसिड का N1V1 वो दूसरे बेस के N2V2 के बराबर होगा। इसी तरह से अगर REDOx REACTION है तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का N1V1 वो रिड्यूसिंग एजेंट के N2V2 के बराबर होगा। यानी सिर्फ एक कैटेगरी जो सिंपल टाइट्रेशन को डील करती है वो है N1V1 is equal to N2V2। यानी अगर आपको जिस चीज का भी नॉर्मेलिटी कैलकुलेट करना है, what is the purpose of the simple titration? To calculate the concentration of the, uh, दोनों में से कोई भी। यानी कहने का मतलब आपने बीकर में एक आदमी भर रखा है और एक आदमी आपने, आ, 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 ब्यूरेट में भर रखा है। तो ऐसे में सर जिसका भी आपको नॉर्मेलिटी कैलकुलेट करनी है तो आप दोनों के इक्विवेलेंट्स को आपस में इक्वेट करके N1V1 is equal to N2V2 से इक्वेट करके जो भी अननोन हो आप उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर है? और दूसरी बात कर सकते हैं, दूसरा टाइट्रेशन बैक टाइट्रेशन के नाम से जाना जाता है। बैक टाइट्रेशन वो टाइट्रेशन होता है जो किसी इंप्योर सॉलिड्स की प्योरिटी कैलकुलेशन में यूज किया जाता है। उस इंप्योर सॉलिड्स की प्योरिटी कैलकुलेशन में इसमें कुछ नया नहीं, बैक टाइट्रेशन वर्ड इसलिए यूज किया गया है क्योंकि जिस सब्सटेंस को, जिस सब्सटेंस से आप उस इंप्योर सॉलिड की प्योरिटी नापना चाहते हैं उस सब्सटेंस को एक बार दोबारा बैक टाइट्रेट किया जाता है किसी दूसरे सोल्यूशन के साथ, ताकि यह पता कर लिया जाए कि उसका कितना अमाउंट खर्च हुआ। आप समझने की कोशिश करिएगा, मान लीजिए मेरे पास एक, एक इंप्योर सॉलिड है, मान लीजिए एक इंप्योर सॉलिड ये है, suppose this is impure solid C. अब अगर मुझे इस इंप्योर सॉलिड के अंदर ये इंप्योरिटी, अब अगर मुझे इस इंप्योर सॉलिड की परसेंटेज प्योरिटी या इंप्योरिटी कैलकुलेट करनी है तो मैं क्या करूँगा सर? मुझे इस प्योरिटी का या इंप्योरिटी का वेट पता होना चाहिए। हाँ, तो उसके लिए करूँगा क्या, मुझे नहीं पता प्योरिटी कितनी है या इंप्योरिटी कितनी है। तो सर मैं ये कैसे बताऊँ कि मैं जो पहला सोल्यूशन लेके आ रहा हूँ जो रिएक्शन करेगा इस प्योरिटी के साथ वो कितना लिया जाए, मुझे पता ही नहीं है। तो एक काम करते हैं सर, उसको एक्सेस में ले लेते हैं। यानी ये काम करने के लिए मान लीजिए ये मेरी प्योरिटी है और ये मेरी इंप्योरिटी है, जो बचा हुआ हिस्सा that is impurity. तो मैं सबसे पहले ए सोल्यूशन लेके आऊँगा। इस ए सोल्यूशन के अंदर ये खूबी होगी जो सिर्फ प्योरिटी से रिएक्ट करेगा, इंप्योरिटी से रिएक्ट नहीं करेगा। लेकिन प्योरिटी कितनी है ये मुझे पता नहीं, इंप्योरिटी कितनी है ये मुझे पता नहीं, तो मैं ए को एक्सेस में ले लूँगा सर, ए पहले से ही एक्सेस में ले लूँगा सर। ए की इनिशियल नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम मुझे पहले से पता होगा, मैं इसके इक्विवेलेंट्स ऑलरेडी एक्सेस में ले लूँगा। चलिए बहुत बढ़िया। फिर क्या होगा सर, ये जो आपने एक्सेस में लिया है इस आदमी के अंदर आप इसको डाल दीजिएगा, ये इस पत्थर को डाल दीजिए। जैसे ये पत्थर अंदर जाएगा क्या होगा सर, प्योरिटी जो होगी वो इसके साथ रिएक्ट करती जाएगी, करती जाएगी, क्योंकि ये एक ऐसा सोल्यूशन है जो सिर्फ किससे रिएक्ट करेगा, प्योरिटी से। तो सर प्योरिटी इससे रिएक्ट करती जाएगी, करती जाएगी, करती जाएगी। अब हमें नहीं पता कितनी प्योरिटी है, तो जितनी करनी है कर जाएगी, जब रिएक्शन खत्म हो जाएगी तो कोई बात नहीं। लेकिन सर ये कैसे पता चलेगा कि कितनी रिएक्शन हुई, क्योंकि ये कितना ये मुझे पता ही नहीं है, ये तो एक्सेस में लिया गया था, अब ये कितना रिएक्ट कर गया ये मुझे नहीं पता। तो मान लीजिए इस पूरी रिएक्शन के दौरान जो है वो ये सीन बनता है कि इतना आदमी खत्म हो जाता है, मुझे पता नहीं कितना खत्म हो जाता है, ये रिएक्शन कंप्लीट हो गई यहाँ तक, ठीक। अब जितना बच गया उसको कैसे निकालूं कि बचा कितना, उसके लिए मैं इस ए सोल्यूशन को एक दूसरे बी सोल्यूशन से बैक टाइट्रेट कर देता हूँ, बस दिस इज बैक टाइट्रेशन, बस इतना फर्क है। ये बी बैक टाइट्रेट करके ये बता देता है कि कितना ए बच गया, समझिए, यानी ए कितना था वो तुम्हें पहले से पता है, बी ने यह बता दिया कि कितना ए बच गया, तो बाकी कहां गया सर, बाकी प्योरिटी से रिएक्ट कर रहा है, तो इसका मतलब जितने रिएक्शन में जो रिएक्ट कर गए थे ए के, that will be equal to the equivalence of purity. उससे आपको प्योरिटी के इक्विवेलेंट्स मिल जाएँगे, प्योरिटी के इक्विवेलेंट से प्योरिटी के मोल्स मिल जाएँगे, प्योरिटी के मोल से उसका वेट मिल जाएगा और उससे उसकी परसेंटेज आसानी से कैलकुलेट की जा सकती है। यानी इस तरह के बैक टाइट्रेशंस में आपको तीन तरह की चीजें मिलती हैं। आप बिना सोचे समझ लीजिएगा, एक प्योरिटी कैलकुलेशन के लिए पत्थर दिया जाएगा, दूसरा एक सोल्यूशन दिया जाएगा ए सोल्यूशन जो सिर्फ प्योरिटी से रिएक्ट करेगा और किसी से रिएक्ट नहीं करेगा, और तीसरा सोल्यूशन होगा बी सोल्यूशन जो सिर्फ ए से रिएक्ट करेगा और किसी से रिएक्ट नहीं करेगा, ना प्योरिटी से, ना इंप्योरिटी से, ना प्योरिटी और ए के साथ हुई रिएक्शन के प्रोडक्ट से, किसी से रिएक्ट नहीं करेगा। यानी जब आप इस आदमी को इसके अंदर डालेंगे तो यह आदमी सिर्फ ए से रिएक्ट करेगा और वो ये बता देगा कि कितना ए बच गया। जितना ए बच गया उसको ए के इनिशियल अमाउंट से सब्ट्रैक्ट करके कंज्यूम्ड ए निकाल लिया जाएगा, and that consumed A will be the equal to, will be equal to the equivalence of purity. उससे प्योरिटी के मोल्स और उसका वेट परसेंटेज कैलकुलेट किया जा सकता है। And that is the concept of simple back titration. Clear है? तो यहाँ पर भी मैंने इस तरह से तुम्हें बताया कि सारी कॉन्सेप्ट्स यहाँ लिखे हुए हैं। आप सिंपल तौर पे देखें तो आपको बस यही समझना है, इसके इनिशियल इक्विवेलेंट्स आपको सवाल में दिए जाएँगे, जितने इसके बच जाएँगे वो आपको यहाँ से पता चल जाएँगे, दोनों को आप माइनस कर देंगे तो they will be equal to the consumed equivalents, consumed equivalents of A and they must be equal to the equivalents of purity. और जैसे ही आपको प्योरिटी के इक्विवेलेंट्स मिलेंगे, प्योरिटी के एन फैक्टर से डिवाइड करके उसके मोल्स, उसका वेट, उसका परसेंटेज कुछ भी कैलकुलेट किया जा सकता है। क्लियर है? और जो लास्ट टाइट्रेशन है वो डबल टाइट्रेशन है। Double titration generally alkali mixtures के कॉम्पोजिशंस को क्लियर आप, आप निकालने के लिए किया जाता है। जनरली एल्कली या एसिडिक मीडियम्स के कॉम्पोजिशन को, जैसे मान लीजिए मेरे बर्तन में NaOH पड़ा है, Na2CO3 पड़ा है और NaHCO3 पड़ा है, तो इसका मतलब क्या होगा कि अगर एक बर्तन में ये तीनों आदमी पड़े हैं, सपोज NaOH भी प्रेजेंट है, Na2CO3 भी प्रेजेंट है और NaHCO3 भी प्रेजेंट है। अब कितना कौन प्रेजेंट है ये काम करने के लिए आपको डबल टाइट्रेशन का सहारा लेना पड़ता है। कैसे सर? आप ऊपर से इसको टाइट्रेट करते हैं किसी एसिड के साथ, चलिए ठीक है सर एल्कली मिक्सचर है, आपने मान लीजिए HCl के साथ इसको टाइट्रेट किया। अब बताइए होगा क्या सर, जब आप HCl अंदर डालेंगे तो सबसे पहले HCl को कौन पकड़ेगा? सर HCl को NaOH पकड़ेगा। सर इन सब में सबसे मजबूत बेस कौन है? NaOH, ठीक है। कब तक पकड़ेगा सर? जब तक NaOH खत्म नहीं हो जाता, ठीक है। फिर कौन पकड़ेगा सर? उसके बाद Na2CO3 पकड़ेगा। फिर कौन पकड़ेगा सर? जब तक वो खत्म नहीं हो जाता तब तक Na2CO3 पकड़ेगा। और उसके बाद कौन पकड़ेगा सर? Na2CO3 H plus NaOH को पकड़कर NaHCO3 में कन्वर्ट होता जाएगा। और उसके बाद जब आप और NaOH डालेंगे तो जो बना हुआ NaHCO3 है वो भी, और जो पहले से प्रेजेंट NaHCO3 वो भी, वो फर्दर HCl से रिएक्ट करता जाएगा। यानी कुल मिला के देखा जाए तो इस बर्तन में ये खेल खेला जा रहा है। सबसे पहले NaOH HCl को पकड़ेगा, और वो NaCl और पानी बनाएगा। फिर दूसरा नंबर लगेगा Na2CO3 का, वो भी HCl से रिएक्ट करेगा और वो NaHCO3 बनाएगा। जो बना हुआ NaHCO3 है वो फर्दर HCl को पकड़ेगा और H2CO3 बनाएगा, और जो पहले से प्रेजेंट NaHCO3 है वो भी HCl से रिएक्ट करके H2CO3 बनाएगा। सर ये आपकी रिएक्शंस चल रही होंगी और इन्हीं रिएक्शंस के बेसिस पर आपका सारा काम चल रहा होगा। ठीक, अच्छा, अब वो क्या कह रहा है? अब वो ये कह रहा है कि भाई हमें ये बताइए कि हमें बताइए कि इस पूरे खेल में ये जो रिएक्शंस आप कर रहे हैं, इस पूरे खेल में आप हमें कैसे पता चलेगा कि रिएक्शन कहां तक हो चुकी? अब ये बहुत बड़ी यूनिक सी बात, हमें बिल्कुल नहीं पता चलेगा। कैसे सर? आप बीकर ब्यूरेट खोल के बैठे हैं, ब्यूरेट खोल के बैठेंगे, ब्यूरेट टपकता जाएगा सर, नीचे अपना रिएक्शन होती रहेगी। आप थोड़ा डब्बे के अंदर बैठे हैं सर, जब मैं डब्बे के अंदर नहीं बैठा तो मुझे कैसे पता चलेगा कि कौन खत्म हो गया, कौन नहीं खत्म हुआ, कब रिएक्शन कंप्लीट हुई, कब रिएक्शन कंप्लीट नहीं हुई, कितना NaOH है, कितना, सर मुझे कुछ नहीं पता चलेगा, मुझे कुछ नहीं पता सर, मुझे सिर्फ इतना पता है कि इनका टोटल वेट आपने दे रखा है बस, उसमें कितना यह है, कितना यह है, कितना यह है, मुझे नहीं आता। और यही तो मुझे पता करना है कि NaOH, Na2CO3 और NaHCO3 का वेट कितना कितना। तो सर ये काम आप समझिए बात को, ये काम करने के लिए एटलीस्ट आपको ये तो पता होना चाहिए कि आपकी रिएक्शन कहां तक हो चुकी है, और इस काम को करने के लिए आपको डब्बे के अंदर बैठना पड़ेगा। आप बैठ के देखते रहिएगा क्या क्या हो चुका। हमने कहा पागल हो गए हो, डब्बे के अंदर थोड़ा बैठ, बैठा जा सकता है। तो एक काम करिए सर, आप अपने आदमी को डब्बे के अंदर बैठा दीजिए, और उस आदमी को इंडिकेटर कहा जाता है। वो इंडिकेटर डब्बे के अंदर जाके बैठ जाता है और मुझे उसके बारे में पहले से सब कुछ पता होता है। जैसे फिनोप्थिलीन इंडिकेटर, फिनोप्थिलीन इंडिकेटर मेरा आदमी है जिसके बारे में मैं सब कुछ जानता हूं। क्या जानता हूं? मैं ये जानता हूं कि वो कलर चेंज कब करता है। वो तब कलर चेंज करता है जब एनवायरमेंट वीकली बेसिक होता है, यानी फिनोप्थिलीन का कलर चेंज तब देखने को मिलेगा जब एनवायरमेंट वीकली बेसिक होगा, और वीकली बेसिक एनवायरमेंट इन केस में तब होगा जब डब्बे में सिर्फ NaHCO3 present होगा। Strong basic, basic, weakly basic environment means इस रिएक्शन का कंप्लीशन, यानी जब तक, हम्म, जब तक ये रिएक्शन कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक वीकली बेसिक एनवायरमेंट क्रिएट नहीं होगा, यानी NaOH पूरा खत्म हो जाएगा, Na2CO3 पूरा खत्म हो जाएगा, तब जाके बर्तन में सिर्फ कौन प्रेजेंट होगा? NaHCO3। कौन सा NaHCO3? एक वो जो बना है और एक वो जो पहले से, लेकिन होगा तो सिर्फ NaHCO3, and NaHCO3 the weak base, उसके एनवायरमेंट के बनते ही फिनोप्थिलीन अपना कलर चेंज कर देगा, और जैसे ही फिनोप्थिलीन अपना कलर चेंज करेगा मैं नॉब बंद करके ये पहचान जाऊंगा कि इस टाइम तक क्या क्या हो चुका, इस टाइम तक NaOH खत्म हो चुका है और Na2CO3 पूरा का पूरा NaHCO3 में कन्वर्ट हो चुका है। तो जितना भी HCl के मिली इक्विवेलेंट्स कंज्यूम हुए होंगे they must be equal to the milliequivalents of NaOH plus milliequivalents of Na2CO3। Clear? अच्छा, इसी में अगर मैंने अपने दोस्त दूसरे दोस्त को बैठाया होता जिसको आप मिथाइल ऑरेंज कहते हैं, वो क्या करेगा? सर मिथाइल ऑरेंज वो आदमी है जो वीकली एसिडिक एनवायरनमेंट में कलर चेंज करता है। वीकली एसिडिक एनवायरनमेंट कब बनेगा? अभी बन गया। अरे सर कैसी बातें कर रहे हैं, strong basic, basic, weakly basic, weakly basic, कब बनेगा weakly acidic environment? Sir weakly acidic environment तब बनेगा जब H2CO3 बर्तन में पड़ा हो और कोई ना हो। ऐसे में सर पहली रिएक्शन भी कंप्लीट हो चुकी है, दूसरी रिएक्शन भी कंप्लीट हो चुकी है, पहली भी खत्म, दूसरी भी खत्म, तीसरी भी खत्म, चौथी भी खत्म, यानी इस पॉइंट पर आकर मिथाइल ऑरेंज मेरा कलर चेंज करेगा। यानी उस टाइम पर जितने भी HCl के मिली इक्विवेलेंट्स कंज्यूम होंगे they will be equal to the milliequivalents of NaOH plus Na2CO3 plus वो NaHCO3 जो बना है प्लस वो NaHCO3 जो पहले से प्रेजेंट है, इन सारे इक्विवेलेंट्स का sum will be equal to the equivalents of HCl। इस तरह से दो इक्वेशंस बनाकर आप कितना NaOH प्रेजेंट है, कितना Na2CO3 प्रेजेंट है और कितना NaHCO3 प्रेजेंट है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। यानी मैं ये चाह रहा हूं कि इसके ऊपर एक छोटे-छोटे एक दो ऑब्जेक्टिव्स तुम सवाल घर में लगा लो ताकि अगर इसके ऊपर कोई सवाल बने तो किया जा सके। बैक टाइट्रेशन पर जनरली सवाल थोड़ा लेंदी है, चांसेस मेंस लेवल पर आने के कम है, लेकिन सिंपल लेवल्स पर, सिंपल टाइट्रेशन पर सवाल बिल्कुल पूछे जाएंगे। N1 V1 is equal to N2 V2, एक एसिड एक बेस, इसके इक्विवेलेंट्स इसके इक्विवेलेंट्स बराबर कर दो, यानी N1 V1 बराबर N2 V2, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एक रिड्यूसिंग एजेंट, दोनों के इक्विवेलेंट्स बराबर कर दो, N1 V1 is equal to N2 V2। बस ध्यान क्या रखना है सर, वो नॉर्मेलिटी कैलकुलेट करते वक्त कभी-कभी हमें सवाल में मोलारिटी गिवन होती है, और जब हमें मोलारिटी गिवन हो तो सोल्यूशन की जो मोलारिटी है उसको एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करके ही नॉर्मेलिटी निकालनी पड़ती है, और तभी हम N1 V1 is equal to N2 V2 का इस्तेमाल करते हैं। सर ऐसे में एन फैक्टर कैसे निकाला जाएगा? तुमने अभी तमाम तरीके देख रखे हैं, आपको जो भी सोल्यूशन दिया जाएगा आप उस सोल्यूशन से एन फैक्टर निकाल सकते हैं। KMnO4 एसिडिक मीडियम में रिएक्ट कर रहा है, सर एन फैक्टर 5 होगा। अगर उसकी मोलारिटी 0.5 है तो 0.5 into 5 will be the normality, that is 2.5। जरा समझो बात को, यानी अब आपको एन फैक्टर कैलकुलेशंस का आइडिया है, आपको मोलारिटी को नॉर्मेलिटी में कन्वर्ट करना आ गया, आपको इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट के बारे में आइडिया है कि दो लोग आपस में रिएक्ट करेंगे, दोनों के इक्विवेलेंट्स आपस में बराबर होंगे। अब आप आसानी से इस चीज को कर सकते हैं। कुछ कुछ सवालों की प्रैक्टिस कर ली जाए, जम के तैयारी की जाए, मुश्किल कुछ भी नहीं होता, मुश्किल सिर्फ लगता है। जब एक बार उस चीज में घुस जाया जाए तो वो चीजें आसान सी होती चली जाती हैं, लेकिन वो शुरू में परेशान करती। किसी भी चैप्टर को आप हमेशा इस तरह से लिया करिए, जैसे मैं जनरली बच्चों को बोलता भी हूं, किसी भी चैप्टर की अगर बात करें तो वो चैप्टर हमेशा इस तरह का होता है, चाहे वो आसान चैप्टर हो चाहे वो मुश्किल चैप्टर हो। यानी आप यहां से शुरू करते हैं और ये समझ लीजिए सर, जब आप यहां से शुरू करते हैं तो शुरुआत में कैसा लग रहा है सर? शुरुआत में बड़ा घबराहट हो रही है सर, यहां चढ़ना है, इतना ऊपर जाना है सर, ये यहां कैसे जाएंगे, और ये हमारा फाइनल, अ, चैप्टर का कंप्लीशन है सर, ये कंप्लीट कैसे करेंगे सर, उसके लिए चढ़ना पड़ेगा ना, फिर तो फिसल जाएंगे सर, चढ़ेंगे कैसे? तो बहुत सारे बच्चे चढ़ते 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 यहीं गिर जाते हैं, समझ लो बात को, यहीं गिरने लगते हैं। कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो चढ़कर ऊपर चले जाते हैं और एक बार वो ऊपर पहुंच गए तो सर करके उनका चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। यानी जब भी कोई चैप्टर किया जाए उस चैप्टर में ये कमी होगी जिसको आपको दूर करना होगा, आप लगे रहिएंगे उस चैप्टर में तो बहुत जल्दी ही आपको समझ में आ जाएगा कि वो थ्रेशोल्ड बैरियर क्रॉस हो चुका है। इस बात के साथ सब लोग लग के मेहनत करें। ऑल द बेस्ट। JEE का एग्जाम नजदीक है, खूब मेहनत करो, बिल्कुल टाइम बर्बाद मत करो। Thank you, uh, thank you so much. आज इतना ही करते हैं। Thank you.